गुड इवनिंग। क्या बात है, क्या बात है, बहुत सारे बच्चे जुड़ चुके हैं। Good evening, good evening, good evening guys. तो एक हफ्ते में English बोलना सीखे। Sir how did you get this idea? Sir is it really practical? एक हफ्ते में English बोली जा सकती है? भैया मैं बोल रहा हूं ना, अगर आप मेरे साथ अगले सात दिन तक, अगले सेवन डेज तक अगर आप मेरे साथ प्रैक्टिस करते हैं, English को समझते हैं और ये बुक कोर्स को अटेंड करते हैं, मैं बोलता हूं कि आपकी English बहुत बेहतर हो जाएगी। Sir it is really impractical, it is hundred percent practical. दोस्तों कुछ बच्चे यूपीएससी की तैयारी करते हैं, पांच साल के बाद भी यूपीएससी को क्लियर नहीं कर पाते हैं, और कुछ बच्चे एग्जाम का फॉर्म भरते हैं, तीन महीने तैयारी करते हैं, यूपीएससी की एग्जाम देते हैं, सिलेक्ट हो जाते हैं, छह महीने मेंस की प्रिपरेशन करते हैं, सिलेक्ट हो जाते हैं और फिर इंटरव्यू की प्रिपरेशन करते हैं, डेढ़ या दो साल की प्रोसेस में they become IAS. How is it possible sir? ये कैसे संभव होता है? ये संभव होता है कि आप कितना ध्यान से पढ़ते हैं। किसी को एक पैराग्राफ को याद करने में दिन भर लग जाता है, कोई आधे घंटे में उस पैराग्राफ को याद कर लेता है। किसी को एक बुक को पढ़ने में साल भर लग जाता है। वो व्यक्ति, कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं एक्सट्रीमली टैलेंटेड होते हैं, वो दिन भर में उस किताब को खत्म कर देते हैं, जो पूछो वो आंसर दे देते हैं। सो गाइस कहने का मतलब यह है कि कोर्स सत्तर दिन का हो, सात दिन का हो, कुछ लोग बोलते हैं English सीखने में तीन महीने लगते हैं, कुछ लोग बोलते हैं छह महीने लगते हैं। मैं बोलता हूं घासीराम को दस साल लग गए हैं, English नहीं सीख पाया है, क्योंकि घासीराम ने कभी अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दिया। जो काम घासीराम दस बारह दिन में कर सकता है, एक महीने में कर सकता है, but he is not putting his hundred percent and that is why he is not able to speak English. Guys, my name is Kamlesh Yadav and I am your spoken English trainer and I am here with seven days course, mass spoken English book course. सात दिन तक, अगले सात दिन तक आपको फ्री में पढ़ाऊंगा। आपको ये जो पढ़ाऊंगा ना, ये जो सारे नोट्स हैं, बहुत सारे नोट्स हैं ना, ये सारे नोट्स आपको फ्री में दूंगा, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। पढ़ाने के बाद आपको मैं एक सिक्सटी क्वेश्चन की प्रैक्टिस शीट फ्री में दूंगा, यानी कि एक घंटे की क्लास होगी, डेढ़ घंटे की भी हो सकती है, पूरा फ्री में पढ़ाऊंगा यूट्यूब पर, सारे नोट्स आपको फ्री में दूंगा आपके मोबाइल पर। और तीसरी बात, होमवर्क दूंगा। Spoken English में होमवर्क कोई नहीं देता है, पर Mass Study पर होमवर्क मिलेगा। आपको होमवर्क दूंगा बेटा, आपको तीन चीजें करवाऊंगा और साथ में क्लास में प्रैक्टिस करवाऊंगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली, अगर आप लास्ट तक इस क्लास को देखते हैं, ऐसे ऐसे Spoken English के सीक्रेट्स रिवील करूंगा, you will be surprised to know sir ऐसा भी होता है। And I will tell you, हाँ ऐसा भी होता है। English can be spoken, English can be learned, English can be throughout spoken in just one week.
लोग बोलते हैं सर कुछ चीजें इंपॉसिबल होती है, मैं बोलता हूँ ये सामने जो इंसान बंदा खड़ा है ना, ये खुद अपने आप में पॉसिबल है। अगर ये कर सकता है तो आप तो मुझसे बेहतर हो भाई। We are not different guys. We come from a same background, we come from a same environment, we come from a same education system. फिर कुछ लोग बहुत आगे हो जाते, कुछ लोग बहुत पीछे। Why? Just because of how they understand the things. आज मैं आपको बताऊँगा कि किस तरीके से आप Spoken English के कुछ तरीकों को फॉलो करके, Spoken English के कुछ पैटर्न को फॉलो करके आप सिर्फ English सीख नहीं सकते हैं, आप English में फ्लुएंट बन सकते हैं। English is not about speaking, English is about writing also, it is about listening also. हमें सिर्फ अंग्रेजी बोलना नहीं सीखना है, अरे बोलना तो हर कोई सीख जाता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, पर हमें फ्लुएंट बनना सीखना है। How to become fluent speaker. As we talk Hindi, can we talk English? और अगर हमें वो करना है तो हमें तरीके पता होने चाहिए, हमें सीक्रेट्स पता होने चाहिए, हमें वो मेथड्स पता होने चाहिए जिसके थ्रू बहुत बेहतर लोग पब्लिक स्पीकिंग सीखते हैं। English is not about that you are talking to a person. हमने तो सर English सीख ली, हमने क्या सीखा सर? हमने ये सीखा कि मैं ना सर मुझे इस, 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 इस का, नो, काबिल बना दो कि मैं अपने दोस्त से, अपने टीचर से, अपने घर वालों से, अपनी गर्लफ्रेंड से English में बात कर पाऊँ। Why do you want to be so limited that only you want to talk to your girlfriend? Have you taken birth only for this girl? Why do you want to impress her? Just speak English, everybody will be impressed. हमें किसी एक व्यक्ति के लिए English नहीं सीखनी है, हमें English सीखनी है कि हम दुनिया के बेस्ट स्पीकर बन पाए। हमें English स्पीकिंग सीखनी है ताकि हम बड़े-बड़े जोश टॉक्स, टेडेक्स जैसे स्टेजेस पर परफॉर्म कर पाए। हमें English सीखनी है ताकि हम बहुत दुनिया का, बहुत बड़ी दुनिया का किसी भी कोने का नॉलेज प्राप्त करें। हमें English सीखनी है क्योंकि जिस कंपनी में काम करते हैं, जिस स्कूल में काम करते हैं, जिस एरिया में काम करते हैं, वहाँ के सबसे बेस्ट कम्युनिकेटर हम रहे। That's why we want to learn English. We, you don't need to learn English only for a person to impress. No, you have to learn English to impress the world. You have to learn English to show yourself that you are much better than what you are. आप बहुत बेहतर है दोस्तों, यकीन मानिए। हमें कई बार खुद को एहसास दिलाया जाता है तुमसे ना हो पाएगा, तुम नहीं कर पाओगे। अरे तुमको खुद को भी लगता होगा ना कि नहीं हो पाएगा। मैं बोलता हूँ दोस्तों, अगर मैं कर सकता हूँ, Mass Study के वो 2,10,000 स्टूडेंट्स अगर English सीख सकते हैं तो आप भी बहुत बढ़िया English सीख सकते हैं। And my focus again I would like to remind you, इन 7 दिनों के अंदर सिर्फ English नहीं पढ़ाऊँगा, इन 7 दिनों के अंदर टॉपिक में पढ़ाऊँगा, प्रैक्टिस करवाऊँगा और कुछ सीक्रेट्स बताऊँगा जिसके थ्रू आप English को सीखेंगे।
समझ में आया कि नहीं आया? You have to learn English through some methods. चलिए आज की कहानी की शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहली बात आपको स्टार्टिंग में बता देता हूं बेटा कि मैं जो पढ़ा रहा हूं, ये जो पढ़ा रहा हूं लिखा है mass spoken English book course, ये यूट्यूब पर फ्री रहेगा। ये सारा कंटेंट जो मैं पढ़ाऊंगा ये मेरी फिजिकल बुक अवेलेबल है मार्केट में। आप कल से, आज इस बुक को ऑर्डर कर देंगे, कल से आप ये बुक लेके बैठेंगे ताकि आप रिलेट कर पाएंगे कि मैं कहां से पढ़ा रहा हूं। तो फटाफट जाइए Mass Study App पर और बुक को, इस बुक को, मास Spoken English Book को ऑर्डर कर दीजिए। ये बुक सिर्फ दो जगह अवेलेबल है, कहां पर? Mass Study App पर ही अवेलेबल है और Mass Study की जो वेबसाइट है वहीं पर मिलेगी। अभी सिर्फ इंडिया में डिलीवरी हो रही है। आज मुझे दिन भर से अमेरिका से, इंडोनेशिया से, पाकिस्तान से, श्रीलंका से, कनाडा से, ऑस्ट्रेलिया से, कई जगह से फ़ोन आ रहे हैं कि सर हमको तो मिल नहीं रही बुक, हम आउट ऑफ इंडिया रहते हैं। मैंने कहा आपको भी मिलेगी, व्यवस्थाएं की जा रही है। पहले आप कम से कम इंडिया वालों को ये बुक डिलीवर होने दे। बुक की डिलीवरी इतनी ज़्यादा है कि हम लोग डिस्पैच कर करके परेशान हैं, है ना। 200 लोग काम कर रहे हैं लेकिन डिस्पैच नहीं कर पा रहे क्योंकि हर व्यक्ति, हर चौथा व्यक्ति बुकिंग डाल रहा है। आपने अभी तक ये बुक नहीं ली है। अगर ये कोर्स अटेंड करना चाहते हो, 7 दिन में फ्री English सीखना चाहते हो, प्लीज़ हाथ में ये बुक रख लेना। फटाफट बताओ किसने किसने बुक ऑर्डर कर दी है, फिर हम आज की क्लास शुरू करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, Spoken English सीखने के लिए क्या जरूरी है दोस्तों। हम, मैं आपको बताता हूं what is my 7 days plan. 7 days plan क्या है मैं आपको बताता हूं। देखिए सबसे पहली बात कि हम इसमें पढ़ेंगे, हम जो 7 डेज में पढ़ेंगे, हम इसमें पढ़ेंगे most used topics in English. दोस्तों English सीखने के लिए आपको पूरी English को पढ़ने की जरूरत नहीं है। बार बार हम शुरू करते हैं, कितने अल्फाबेट्स हैं, वर्ड कैसे बनता है, सेंटेंस कैसे बनता है, हम हजारों चीजें सीखते हैं। लेकिन हमें क्या करना पड़ेगा, थोड़ी छटनी करनी पड़ेगी, क्योंकि English तो आपको आती है, आपको English आती है दोस्त। सर क्या बात कर रहे हो, do I know English? हाँ, you know English. Sir मैं कैसे English जानता हूँ? Because you use English. Sir मैं कब यूज करता हूँ? You use in your daily routine. Sir कब मैंने यूज की? अरे भाई मुझे बताओ ये क्या है? सर ये तो पेन है। अरे भाई पेन English वर्ड है। मैंने कहा ये क्या है? सर ये तो हेयर है। अरे हेयर तो English वर्ड है घासीराम। सर ये क्या है? ये तो जैकेट है सर। जैकेट भी तो English है, है ना। ऊपर लगी क्या है? लाइट है, लाइट English वर्ड है। मैंने कहा और क्या बताऊं तुमको, सर ये क्या है? वॉच है। सर ये तो English वर्ड है ना। तो मैं वही बोल रहा हूं कि हम ना अगर इंडिया में पैदा हुए हैं ना, तो इंडिया के लोगों को 60% English वोकेबलरी आती है, बस नहीं आता तो केवल उनको जमाना। अगर आपको जमाना आ जाए कि ये घड़ी है तो इसे बोलना है this is watch, अगर ये हेयर है तो इसे बोलना है this is hair, अगर ये माइक है तो इसे बोलना है this is mic, it is mic, तो बस काम बन जाता है। आपको सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट को जमाते आना चाहिए।
पता है लोग हमारे कॉन्फिडेंस का फ़ायदा उठाते हैं। हमें English नहीं आती है, जिसको थोड़ी बहुत ज़्यादा English आ जाती है वो दो चार लाइन बोल के हमारे कॉन्फिडेंस को डाउन कर देता है, करता है ना। वो English बोलता है, हम भी कोशिश करते हैं, हम अटक जाते हैं, हमारा कॉन्फिडेंस लो हो जाता है और हम दिक्कत में आ जाते हैं। दोस्त ये अब नहीं होगा, आज बोल रहा हूँ, अब नहीं होगा। कब नहीं होगा दोस्तों? कब नहीं होगा? ये अब नहीं होगा। क्या नहीं होगा? ये अब नहीं होगा। क्या नहीं होगा सर? आज के बाद आपके कॉन्फिडेंस को मैं लो नहीं होने दूँगा। फटाफट लाइक कर दो, आए हो ना, लाइक करना भूल जाते हैं आप लोग। सात दिन के अंदर मैं गारंटी देता हूँ कि आपका कॉन्फिडेंस बहुत बेहतर होगा दोस्तों, बहुत बेहतर होगा आपका कॉन्फिडेंस। ठीक है, तो अब मैं कम नहीं होने दूँगा आपका confidence, and I assure you, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपको करना क्या है। सबसे पहली बात, हमें बार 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 घिसी पिटी English को नहीं सीखना है, हमें English सीखने के पैटर्न को चेंज करना है। सबसे पहले हम सात दिन में मोस्ट यूज्ड टॉपिक्स पढ़ेंगे। हमें ज़्यादा टॉपिक्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सात से आठ टॉपिक पढ़ाऊँगा, वो वो टॉपिक पढ़ाऊँगा Spoken English के जो बहुत ज़्यादा बोलते हैं, सुबह उठते ही बोलते हो, शाम को सोते सोते बोलते ही रहते हो, तो वो टॉपिक पढ़ेंगे। तो प्लान, सात दिन का प्लान क्या है? मोस्ट यूज्ड टॉपिक पढ़ेंगे। दूसरी बात, point number two which is very important, वो बात आप यहाँ समझ लो दोस्तों कि दूसरी बात क्या है कि हमें दो का कॉम्बिनेशन रखना पड़ेगा। हम हमारी क्लास को थर्टी प्लस थर्टी मिनट्स के कॉम्बो पैक में बांट देंगे। सर ये क्या कहना चाहते हो? थर्टी मिनट्स पढ़ना है, कंसेप्ट को समझना है, और थर्टी मिनट्स हमें क्या करना है, प्रैक्टिस करनी है। यानी कि थर्टी मिनट्स पढ़ेंगे, थर्टी मिनट्स प्रैक्टिस करेंगे, और फिर हम लास्ट के टेन मिनट्स में कुछ सीक्रेट्स जानेंगे, ऐसे सीक्रेट्स जो हर कोई आपको बताता नहीं है। मैं भी English सीख रहा था ना, तो मुझे कम से कम तीन महीने हो गए थे। मैंने कहा यार English ही नहीं आ रही, क्यों नहीं आ रही है? तब मुझे समझ में आया कि English को सीखते कैसे हैं, क्या प्रोसेस होती है, क्या तरीका होता है। दोस्तों जितने भी पब्लिक स्पीकर्स होते हैं ना, उनके कुछ टेक्निक्स होती है, जैसे मेरी भी कुछ टेक्निक्स है, मुझे पता है how I can become perfect in English, so I use this techniques. दोस्तों अब यहाँ पर आपको ये समझ में आ गया कि सेवन डेज प्लान में हम सबसे पहले कितने टॉपिक्स पढ़ेंगे, तो हम यहाँ पर सात से आठ टॉपिक पढ़ेंगे जिसमें आपकी नब्बे प्रतिशत English में कवर करवा दूँगा। और हम कैसे पढ़ेंगे, थर्टी मिनट्स समझेंगे, थर्टी मिनट्स प्रैक्टिस करेंगे और दस मिनट कुछ टेक्निक्स पर बात करेंगे। क्लियर है? यहाँ तक समझ में आ गया? अग्री करते हो? अगर अग्री करते हो तो लाइक करो और पाँच लोगों को शेयर करो। ये आज की क्लास पाँच व्हाट्सएप ग्रुप में आपको डालना है। फालतू वीडियोस तो बहुत शेयर करते हैं, रील्स बहुत शेयर करते हैं, <clears throat> लेकिन ये काम का वीडियो शेयर करोगे तो पुण्य मिलेगा, सहयोग मिलेगा। और नए हो, पहली बार आए हो ना, सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि बहुत धमाका होता है Mass Study पर भैया। समझ में आया कि नहीं आया? बहुत धमाका होता है, ठीक है। चलिए अब मैं आपको यहाँ तक मैंने समझा दिया, पहले कंसेप्ट को समझो, यहाँ तक समझा दिया। अब आगे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताता हूँ, थोड़ा पानी पी लेता हूँ, बोलते बोलते थक जाता हूँ ना।
अब धमाके की बात देखो, पता है 90% लोग क्या गलती करते हैं? 90% लोग क्या गलती करते हैं दोस्तों, बताऊं मैं आपको? What they do mistake, what is English speaking, यहां गलती करते हैं। What is English speaking? English speaking क्या होती है पता है आपको? English speaking is all about two parts. एक होता है आपके वर्ड्स और एक होता है आपका बॉडी लैंग्वेज। ये अगर आपने सीक्रेट समझ लिया ना, पढ़ाऊंगा भी आपको, टेंशन नहीं लेने का। दुनिया के जितने भी पब्लिक स्पीकर्स हैं उनके सीक्रेट्स बता रहा हूं। अगर आपको एक बार बोलना आ गया ना, एक बार आपको बात करने का तरीका पता चल गया, तो फिर किसी भी स्टेज पर धोखा नहीं खाओगे, किसी भी स्टेज पर टेंशन नहीं लोगे। देखो क्या करते हैं बड़े-बड़े स्पीकर्स, English बोलने से पहले आपको ये गेम समझना पड़ेगा कि लोग जो बोलते हैं ना, इस बोलने में लोग क्या करते हैं, एक तो नॉर्मल सेंटेंसेस यूज करते हैं, नॉर्मल सेंटेंसेस यूज करते हैं। दूसरा बीच-बीच में क्या करते हैं, ये, ये क्या करते हैं बीच-बीच में, पता है आपको, ये बीच-बीच में, पहले इसको लिख लेता हूं, ये बीच-बीच में नॉर्मल सेंटेंसेस यूज करने के बाद रिच वोकैबुलरी यूज करते हैं। What they do, rich vocabulary use करते हैं। कैसे यूज करते हैं मैं आपको बताता हूं। जैसे मैंने कहा कि भैया चलो स्टेज पर आ जाओ, मैंने आप लोगों को कहा कि चलो स्टेज पर आ जाओ, तो आप कैसे बोलोगे? Please come on the stage. क्या बोलोगे आप? बोलोगे स्टेज पर आ जाओ, तो आप बोलोगे please come on the stage. एक पब्लिक स्पीकर पता है कैसे बोलेगा? Can I have you on the stage. वहां पर उसने हैव का यूज कर दिया। उसने क्या बोला कि sir can I have you on the stage. तो वो क्या करता है, नॉर्मल सेंटेंसेस यूज करते करते उसने रिच वोकेबलरी यूज कर दी। तो अंग्रेजी दो प्रकार की होती है, एक होती है काम चलाओ अंग्रेजी जो आजकल हर कोई बोल लेता है, एक होती है रिच English. और रिच English कैसे बोलते हैं, पहले काम चलाओ अंग्रेजी सीखो, फिर आप ऑटोमेटिकली रिच English सीख जाओगे, और ये मैं आपको सिखाऊंगा। तो हमें क्या करना है, हमें नॉर्मल सेंटेंसेस के साथ साथ हमें कुछ रिच वोकैब के सेंटेंसेस यूज करना है। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर टॉपिक वाइज पढ़ना पड़ेगा क्या? अंग्रेजी एक भाषा है और भाषा को सुनकर और समझकर रिपीट किया जाता है। जितनी लैंग्वेज आप रिपीट करोगे ना English को, उतना सीखोगे। दिक्कत कहाँ है, हमको ना अंग्रेजी बोलने में शर्म आती है। हमें लगता है कि मैं English बोलूंगा चार लोगों में तो मुझे लोग धु-, देखेंगे, घूरेंगे। चाहते भी तो यही हो ना, चाहते क्या हो कि when you speak English people should notice you. दोस्तों जब तक हमें लोग नोटिस नहीं करते ना, तब तक हमारी मार्केट में कोई वैल्यू नहीं है। अवध ओझा सर को सभी जानते हैं। अवध ओझा सर बोलते हैं, बहुत बढ़िया बात बोलते हैं। वो क्या बोलते हैं कि अगर आपकी यूटिलिटी है अगर आपकी उपयोगिता है मार्केट में तो आपकी डिमांड होगी, और आपकी डिमांड होगी तो आपका जीवन अच्छा होगा। अगर आप किसी काम के नहीं हैं, यानी कि you are good for nothing, अगर आप किसी भी काम के नहीं हैं तो गए काम से। इसलिए आपको अपनी उपयोगिता, आपको अपनी, आपको अपनी उपयोगिता बतानी पड़ेगी दोस्तों। और उपयोगिता कैसे बनेगी? अगर आपको 2024 लगने वाला है, अगर आपको English नहीं आती है ना, अगर आपको 2024 में English नहीं आती है ना, तो समझो गड़बड़ हो गई दोस्त, समझो क्या हो गई, गड़बड़ हो गई। 2024 में तो English आनी चाहिए, वरना दो हज़ार, दो हज़ार पच्चीस, छब्बीस, तीस तक फ्लॉप हो जाओगे। इसलिए पहले नॉर्मल सेंटेंसेस, रिच वोकेबलरी, उसके बाद हमारा खेल आता है बॉडी लैंग्वेज का। अब बॉडी लैंग्वेज में हमें क्या आना चाहिए दोस्तों? हम में से कई ऐसे लोग हैं जिनको जब बोलते हैं ना तो हमें ना अपने हाथों का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर मैं आपके सामने कंटिन्यूअसली बात कर रहा हूँ, अगर मैं हम मैं, मैं बात कर रहा हूँ आपके सामने continuously, you can see that I am using my hands, I am using my eye contact, I am using my gestures and postures, I am using the flow. You see the flow of my language. I am not stucking somewhere, I am not feeling shy, I am not hesitated. Why? Because I have command over English speaking. और ये कमांड की वजह से नहीं हो रहा है दोस्त, अंग्रेजी कमांड की वजह से नहीं आती। जब आपको पता चल जाता है कि सामने वाले व्यक्ति पर आप भारी हैं, जब आपको पता चल जाता है कि सामने वाले व्यक्ति पर आप भारी हैं, फिर आपको भले ही कम English आती हो लेकिन आप धांसू परफॉर्म करते हो। हाँ या ना बोलो, मानते हो कि जहाँ आपका कॉन्फिडेंस अच्छा हुआ कि हाँ अब तो सब मुझे सुन रहे हैं और मैं बोल रहा हूँ, फिर आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। लेकिन जहाँ आपको लगा कि यार मैं गलत बोलूँगा, मुझे नहीं आएगी तो क्या होगा, लोग हंसेंगे, इसलिए मेरे को तो डर लगता है, मैं बोलना ही नहीं चाहता हूँ, और इस वजह से फिर आपका कॉन्फिडेंस डाउन जाता है और ऑटोमेटिकली, ऑटोमेटिकली क्या होता है, ऑटोमेटिकली आपकी English खराब हो जाती है। इसलिए सबसे पहली बात, आपको अपने कॉन्फिडेंस को हाई रखना है। दूसरा, आपको अपने हैंड्स का और अपने आई कांटेक्ट का आपको ध्यान रखना। ये दो ही चीजें पूरा गेम बदलती है। When you talk to someone, whether you speak simple English or you speak rich English, the only thing which is important to you is your body language, is your hands. किसी भी स्पीकर को देख लीजिए, देश के किसी भी नेता को देख लीजिए, जब वो बोलते हैं ना तो लोगों को बाँध कर रखते हैं, लोगों से आई कांटेक्ट मिलाते हैं, अपने हाथों को बड़े एक्शन से यूज करते हैं, जैसे तलवार चला रहे हो, अपने सीने को, अपने पैरों को इस तरीके से यूज करते हैं कि पूरा का पूरा स्टेडियम, पूरा का पूरा स्टेडियम उनके कंट्रोल में हो। इसलिए अगले सात दिन मैं आपको सिखाऊँगा कि चाहे आपके सामने एक व्यक्ति हो, चाहे एक हजार हो, चाहे एक लाख लोग आपके सामने बैठे हो, अगर आपको दस मिनट उनसे अंग्रेजी में बात करना है तो आप बेझिझक बिना किसी टेंशन के English में बात करोगे। और आज प्रॉमिस करो, आज आप सबको प्रॉमिस करना है मुझसे कि हाँ सर, हम प्रॉमिस करते हैं कि हम आने वाले समय में हम क्या करेंगे, आने वाले समय में हम आपसे प्रॉमिस करते हैं कि हम English में किसी के सामने बोलेंगे। Once the confidence, you have the confidence, you can speak anywhere. चलिए, तो ये काम आपको करना है। अब मैं आपके टॉपिक की शुरू कर रहा हूं। सबसे पहले English में हमें क्या करना है दोस्तों, English में हमें दो चीज़ों पर हम काम करेंगे, दो चीज़ों पर काम करेंगे। एक तो हम क्या काम करेंगे बेटा, एक तो हम काम करेंगे स्पीकिंग पर। आज से ही मैं आपको बोलना स्टार्ट करवाऊंगा, ऐसा नहीं बोलूंगा कि कल से जो पढ़ाऊंगा आज ही बुलवा के देखूंगा, मैं आपसे बोलूंगा कि चैट में बोल के दिखाओ। और एक हम काम करेंगे लिसनिंग पर। ये दोनों काम आज से शुरू करना है। स्पीकिंग क्या करना है मैं आपको बताऊंगा, स्पीकिंग कैसे करना है, और मैं आपको बताऊंगा लिसनिंग कैसे करना है। आज से आपको एक घंटे की Live क्लास में आपको यहां पर अंग्रेजी बोलने की प्रैक्टिस करवाऊंगा और रोज आपको बताऊंगा कि आपको 10 मिनट English सुनना है, कहां सुनना है, कौन से चैनल पे सुनना है, कैसे सुनना है। I will teach you everything, सब कुछ बताऊंगा और कोई चार्ज नहीं है, एक रुपया भी चार्ज नहीं करने वाला हूं, एक रुपया भी चार्ज नहीं करने वाला हूं। बोल दिया मतलब बोल दिया। 7 दिन तक फ्री है, फ्री में पढ़ाऊंगा, फ्री में ट्रेनिंग दूंगा। इसके लाखों रुपए चार्ज करता हूं बेटा मैं, लाखों रुपए, लेकिन 7 दिन तक फ्री रहेगा। बस करना क्या है, अगर आप अपनी English को इंप्रूव करना चाहते हैं तो ये बुक, ये बुक है, आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं, आपके घर पर आ जाएगी, आप पूरे परिवार वाले एक ही बुक को पढ़ सकते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ सभी बच्चे खरीदो, परिवार में एक कोई भी व्यक्ति बुक खरीद लो। ये बुक स्कूल वाले के काम की है, कॉलेज वाले के काम की है, आंटी जी के काम की है, दादाजी के काम की, सब कुछ है, वोकैबुलरी है, बेसिक से एडवांस सेंटेंस है, क्योंकि बुक कोर्स है ना, तो बुक बहुत जरूरी है। चलिए now let's talk about, let's talk about कि ये तो हमने समझ लिया, अब हम शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, हम English स्पीकिंग शुरू करते हैं तो हम सबसे ज्यादा कौन से वाक्य बोलते हैं। तो English स्पीकिंग में हमारा डे 1 है आज, और डे 1 में हमें यह समझना है कि Spoken English की सबसे छोटी इकाई क्या होती है। तो सबसे छोटी इकाई बेटा होती है साउंड। क्या होती है? साउंड होती है। और साउंड से बन जाता है English में एक लेटर, और लेटर से क्या बन जाता है? लेटर से आपका बन जाता है वर्ड। और अगर हमें वर्ड आता है तो हम बहुत सारी English का आंसर दे सकते हैं। आज तक जो भी लोग अंग्रेजी बोलते हैं वो क्या करते हैं? जो भी लोग अंग्रेजी बोलते हैं वो क्या करते हैं? वर्ड में आंसर्स देते हैं। कैसे? Would you like to take water? Would you like to take water? आप बोलते हैं यस और नो, यानी कि इसको बोलते हैं एक शब्द वाली अंग्रेजी। आप सबसे पहले आप लोगों को अंग्रेजी का लेवल पता करना है। आपको क्या पता करना है? अंग्रेजी का लेवल, कि मेरा अंग्रेजी का लेवल कितना है। क्योंकि किसी भी चीज़ की तैयारी करने से पहले खुद को जानो कि यार मेरी स्थिति क्या है। मुझे कुछ नहीं आता है तो भी Mass Study आपके लिए बेटर है, मुझे थोड़ा बहुत आता है तो भी बेटर है, और अगर अच्छे से आ जाता है तो फिर सिर्फ आपको प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, तो हमने क्या करना है दोस्तों, हमने सभी लोगों का लेवल यहां तक तो रहता ही है कि हम किसी चीज का आंसर यस और नो में दे पाते हैं।
ठीक है, अब थोड़ा सा लेवल हमारा बढ़ जाता है, है ना, थोड़ा सा लेवल हमारा बढ़ जाता है तो हम क्या करते हैं, हम छोटे-छोटे फ्रेजेस बोलने पड़ते हैं। सर ये फ्रेज क्या होता है, इस बात को समझो, मैं समझाता हूं फ्रेज क्या होता है। दोस्तों जब हम अंग्रेजी सीखते हैं ना, तो हम छोटी-छोटी फ्रेज को बोलकर, छोटी-छोटी फ्रेज को बोलकर हमारी English को इंप्रेसिव बना सकते हैं। अरे घासी रामो, कभी-कभी तो बहुत सिंपल अंग्रेजी में काम आ जाता है। बुरा मत मानना, आपको घासीराम नहीं बोल रहा हूँ, सामने भी दो चार लोग बैठे हुए हैं, वो भी पढ़ रहे हैं, तो उनको बोलता हूँ मैं Ghasiram, you don't mind please. Okay guys, तो कभी-कभी क्या होता है कि छोटे-छोटे सेंटेंसेस को बोलकर अंग्रेजी बहुत बढ़िया बन जाती है। जैसे आपने बोला हेल्प मी, इसका मतलब क्या होता है दोस्त? इसका मतलब होता है मेरी मदद करो। मम्मी बोलती है बच्चे को, बच्चे को क्या बोलती है? ईट फूड, यानी कि खाना खाओ। ये कौन से वाक्य हैं? ये हैं आपके फ्रेजेस, यानी कि वाक्यांश। देखो अंग्रेजी में दो प्रकार की चीजें होती है, एक होता है वाक्य जिसे सेंटेंस कहा जाता है, एक होता है वाक्यांश। एक क्या होता है? वाक्यांश जिसे फ्रेज कहा जाता है। तो हमें शुरुआत कहाँ से करनी है? हमें अगर हमको बिल्कुल भी अंग्रेजी नहीं आती है तो आज से आप यस और नो बोलोगे। क्या बोलोगे? यस और नो बोलोगे। अगर आपको यहां तक आ जाती है तो आप आज से फ्रेज वाली अंग्रेजी बोलना स्टार्ट करोगे, यानी कि आप छोटे-छोटे वाक्यों को आज से ही बोलोगे। दोस्तों अंग्रेजी बोलने की शुरुआत, दोस्तों अंग्रेजी बोलने की शुरुआत आपको छोटे-छोटे वाक्यों से करनी चाहिए। एकदम से मास्टर बनने की कोशिश मत करो, एकदम से मास्टर नहीं बनोगे। आपको छोटे-छोटे वाक्य अपने घर में, अपने परिवार में, दोस्तों के बीच बोलो। जैसे प्लीज कॉल मी बैक, मुझे प्लीज कृपया कॉल करें, ऐसे सेंटेंसेस बोलो। तो आपको जब ये फ्रेजेस आ जाएगी ना, यहाँ से आगे बढ़ लेता हूँ, जब फ्रेजेस आ जाएगी ना, फिर आपको फ्रेज से बनता है आपका सेंटेंस, और सेंटेंस से बन जाती है आपकी स्पीच। तो चूंकि English लर्निंग का जो पैटर्न होता है ना दोस्तों, वो ये पैटर्न होता है। कौन सा पैटर्न होता है? ये पैटर्न होता है। अब हमें ये देखना है कि what is my level, मेरा लेवल क्या है, that you have to see. ठीक है, कोई लेट आया है कोई बात नहीं, फटाफट लाइक कर दो, बिना लाइक किए गए तो नाराज हो जाऊंगा मैं। लाइक करना, सब्सक्राइब करना और पांच लोगों को शेयर करो पांच व्हाट्सएप ग्रुप में। और दूसरी बात, Mass Study App डाउनलोड करिए। आप किसको डाउनलोड करोगे? डाउनलोड Mass Study App. दोस्तों Mass Study App को फटाफट आप एक सेकंड डाउनलोड कर लीजिए। Mass Study App को डाउनलोड कर लो, जहां पर आपको बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें मिल जाएगी। तो अभी हमने English का सिस्टम समझ लिया। क्या सिस्टम समझा बेटा? कि सर अंग्रेजी में सबसे छोटी इकाई होती है साउंड, लेटर, और कुछ लेटर से बनता है वर्ड। जब ग्रुप ऑफ लेटर्स हो जाते हैं तो वर्ड बनता है, और जब वर्ड्स को इकट्ठा कर देते हैं, जब हम पहली बार English सीखते हैं तो हम सबसे पहले वन वर्ड वाली English सीखते हैं, यस और नो, और वर्ड को जब इकट्ठा करते हैं तो फ्रेज बन जाती है, जिसमें हम दो दो शब्द, तीन तीन शब्द वाली English सीखते हैं। इतनी तो आपको आती होगी। सर जब हमारा लेवल यहां तक पक्का हो जाएगा तो सर फिर हम सेंटेंसेस बोलेंगे। सेंटेंसेस कैसे बोलते हैं?
कुछ सेंटेंसेस तो हमें याद ही हैं। May I go to washroom ma'am, may I go to toilet ma'am. अरे यही तो सीखे हैं ना भैया, इतना तो हमारे मास्टर जी हमको सिखाई देते हैं, उससे आगे नहीं सिखाते क्योंकि मास्टर जी को भी नहीं आती है तो उससे आगे वो सिखा नहीं पाते। लेकिन हमें सीखना है क्योंकि हमें दुनिया को टक्कर देनी है, हमें गांव में बैठकर अमेरिका वालों से बात करनी है, हमें अपने घर में बैठकर वर्क, वर्क फ्रॉम होम करके, वर्क फ्रॉम होम करके लाखों रुपए कमाने हैं, कमाने हैं ना, तो बस तो फिर जुड़ जाइए हमारे साथ। तो सेंटेंस बनता है, सेंटेंसेस जब मैं आपको बोलना सिखा दूंगा फिर मैं आपको बताऊंगा कि स्पीच कैसे देते हैं, अंग्रेजी में भाषण कैसे देते हैं। अगर आप मुझे बोलो कि सर अगले दो मिनट तक आप अंग्रेजी बोल के दिखाओ, तो I should not feel agitate, I can speak English for next two minutes. And how can I do it? Because I have practiced a lot. दोस्तों मुझे बहुत सारे बच्चे पूछते हैं आपने कितने महीने में English सीखी भैया? मैंने कहा भैया तीन महीने में। क्यों आपको तीन महीने क्यों लग गए? क्योंकि मुझे किसी ने बताया नहीं ना कि सात दिन में English कैसे सीखे। कोई यूट्यूब यूट्यूब नहीं था आज के सात आठ साल पहले, हमको पास तो मोबाइल ही नहीं था भाई, मोबाइल नहीं था तो कैसे सीखे? किताबों से मास्टर जी ने पढ़ाया थोड़ा बहुत और हमने प्रैक्टिस की, और तीन महीने में ये समझा कि English में खाली सात आठ टॉपिक पढ़ने होते हैं, बाकी तो फिर क्या है लिपा पोती होती ऊपर नीचे पढ़ लो। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो आज हम सीखेंगे, आप मैं मान के चलता हूं कि आपका लेवल यहां पर है और यहां से हम अपना डे वन स्टार्ट करते हैं। चलिए तो इंपरेटिव सेंटेंसेस पढ़ेंगे, इंपरेटिव सेंटेंसेस पढ़ेंगे। उसके पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको मैं बता देता हूं दोस्तों। जो आप मेरी बुक पढ़ोगे ना, जो बुक है ना Mass Study की, आपने बुक देखी होगी, ये बुक का पीडीएफ बना हुआ है। देखो तो ये पूरा बुक ऐसी कैसी बुक प्रिंट हुई है, तो बुक में बहुत बढ़िया तरीके से सारे नोट्स हैं और बुक की जो हर चैप्टर है उस हर चैप्टर के साइड में एक बारकोड दिया हुआ है। इस बारकोड को आपको स्कैन करना है अगर आपके पास बुक है, क्योंकि आ, जब, जब मैंने बुक को लॉन्च किया था उसी दिन दस हज़ार से ज़्यादा बुक्स बुक हो गई थी। अब तो हज़ारों बुक बच्चों ने बुक खरीद ली है और कल या परसों की क्लास में मैं बोलूँगा कि लाखों बच्चे हो गई, क्योंकि पाँच सात हज़ार बच्चे रहे तो एक लाख कॉपीज बिक जाएगी। स्टॉक हमारे पास है ही नहीं, पर आप बुकिंग कर दीजिए, हम दो तीन दिन में आपके घर पहुंचा देंगे बुक। ठीक है बेटा, ये, ये बारकोड है ना, ये क्यों दिया हुआ है कि जैसे आपने इंपरेटिव टॉपिक आपने पढ़ा, अब आपने बुक में पढ़ा तो आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो आप एक स्कैनर डाउनलोड कर लीजिए और जैसे स्कैनर डाउनलोड करेंगे कोई सा भी प्ले स्टोर से, आप इसको स्कैन करेंगे ना तो आपके सामने इस पूरे टॉपिक का वीडियो आ जाएगा। दस पंद्रह मिनट का वीडियो आ जाएगा, उसको वीडियो को देखकर आप English बोलना सीख सकते हैं। तो ये जो पूरी की पूरी बुक बनाई है ना, ये बहुत मोटी बुक है, आपको पतली दिखाई दे रही होगी, ये बहुत मोटी बुक है, इसमें हर टॉपिक है, इसमें बेसिक से लेकर एडवांस तक English है और हर टॉपिक पर स्कैनर दिया हुआ है। ऐसा स्कैनर बना है ताकि आपको जो टॉपिक समझ में नहीं आता है और मेरी मदद चाहिए, मैं फटाक से टपक जाऊंगा। कैसे टपकूंगा? स्कैन करोगे मेरा वीडियो आ जाएगा यूट्यूब पर, क्योंकि ये यूट्यूब की यूट्यूब का स्कैनर है, यूट्यूब पर देखो बढ़िया, मुझे मैं टॉपिक समझा दूंगा। फिर बुक में प्रैक्टिस शीट दी हुई है हर चैप्टर के बाद। जैसे मान लो कि मैं आज आपको इंपरेटिव पढ़ाऊंगा और दो तीन टॉपिक और पढ़ाऊंगा। अब टॉपिक पढ़ाने के बाद आप बोलोगे सर मुझे प्रैक्टिस करनी है, सर प्रैक्टिस करनी है। तो बेटा देखो इस बुक में ना प्रैक्टिस शीट दी हुई है, मेहनत करो, तुम वहां बैठ जाओ, हम घर चलें। तो ये आप प्रैक्टिस करने के बाद ये साठ क्वेश्चन प्रैक्टिस शीट है और प्रैक्टिस करने के बाद आपको ये आंसर शीट दी हुई है। जो सेंटेंस आते हैं उनको करो, जो नहीं आते हैं उनको आपको यहां से करना है, ठीक है। तो मैं बुक को बता रहा हूं कि बुक का कोर्स है तो बुक होना बहुत जरूरी है। आज क्लास के बाद या क्लास के दौरान बिना बुक ऑर्डर किए जाना नहीं है, वरना कल की क्लास समझ में नहीं आएगी। सबसे पहली बात, मुझे लाखों लोग पूछते हैं, दिन भर में हजारों मेल्स आते हैं and they ask me frequent question कि sir from where to start English speaking, मैं अंग्रेजी सीखना कहाँ से स्टार्ट करूं, अंग्रेजी बोलना कहाँ से स्टार्ट करूं। मैं बोलता हूं ये टॉपिक पढ़ भाई, इंपरेटिव सेंटेंसेस पढ़ो। सर ये क्या होते हैं? ये कुछ नहीं होते, इनमें ना हम उठने के साथ, सुबह उठते हैं तो हम इंपरेटिव सेंटेंस बोलते हैं, मम्मी मम्मी चाय दो, पापा जरा उधर से पानी ले आना। हम तो भाई क्या है कि प्रिंस हैं, है ना, तो हम क्या करते हैं, हम ऑर्डर देते हैं, मम्मी चाय लाओ, मम्मी पानी लाओ, भैया उधर से टॉवेल लाना, दीदी जरा पानी गर्म रखना। अरे भाई राजा महाराजा हो, चलो वो तो उसकी जगह पर है, पर हमने ये जो सेंटेंसेस बोले, ये सेंटेंसेस क्या थे? ये सेंटेंसेस थे हमारे ऑर्डर। ऑर्डर दिया हमने, तो ऑर्डर वाले सेंटेंसेस, कौन से सेंटेंसेस दोस्तों? ऑर्डर वाले सेंटेंसेस, ऑर्डर वाले सेंटेंसेस हमने क्या किया, ऑर्डर वाले सेंटेंसेस हमने बोले। ऑर्डर वाले सेंटेंसेस बोलने के लिए एक सिंपल सा फंडा आता है कि क्या हम ये ऑर्डर English में दे सकते हैं? तो हाँ दे सकते हैं। तो जब भी दोस्तों, जब भी हम इंपरेटिव की बात करते हैं, जब भी हम इंपरेटिव की बात करते हैं तो हम इंपरेटिव सेंटेंसेस कैसे बोलते हैं मैं आपको बताता हूं, ठीक है। हम इंपरेटिव सेंटेंसेस कैसे बोलते हैं मैं आपको बताता हूं। हम दो तरीके से बोलते हैं, मैं जरा इसको सेट कर लेता हूं। दो तरीके से बोलते हैं, या तो हम क्या करते हैं दोस्तों, या तो हम ऑर्डर देते हैं या कमांड देते हैं। तो मैं यहाँ पर समझा देता हूँ आपको ताकि ज़्यादा बेहतर समझ में आ जाए। देखो, इंपरेटिव सेंटेंसेस वो सेंटेंसेस होते हैं जिनमें हम 90% अंग्रेजी के वाक्य बोल सकते हैं। दिन भर की बात कर रहा हूं, कितने, मतलब दिन भर में अगर आपको ज्यादा अंग्रेजी नहीं आती है तो आप इंपरेटिव सेंटेंसेस का इस्तेमाल करिए। कैसे बोलेंगे सर? आपको दिन भर में आपको क्या करना है, ये इंपरेटिव बोलना है। आपको सबसे पहले ऑर्डर देना है और दूसरा आपको रिक्वेस्ट करना है। अब जिसको भी आपको अंग्रेजी में ऑर्डर देना है तो आपको यहां पर वर्ब की फॉर्म याद होनी चाहिए। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म याद कर लो और ऑब्जेक्ट याद कर लो, ठीक है। क्या करना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म याद कर लो, ऑब्जेक्ट याद कर लो। आपने सबसे पहले कहा, अपनी मम्मी को बोला कि चाय लाओ। आपने अपनी मम्मी को क्या बोला, चाय लाओ। अब इसके लिए आपको यह समझना है कि सेंटेंस का पैटर्न क्या है। कुछ लोग बोलेंगे सर ये तो बहुत ही आसान है सर। भैया आसान नहीं है, ये कठिन है, क्योंकि चाय लाओ को हम बोलेंगे अंग्रेजी में Get me a cup of tea. हमने क्या बोला दोस्त, क्या बोला हमने? नया तरीका सीखो, है ना। आजकल कोई पुराना नोकिया का मोबाइल यूज़ नहीं करता है, क्योंकि नोकिया आउटडेटेड हो गया है। अगर आपने अपने ज़िंदगी में अगर खुद को अपडेट नहीं किया तो नोकिया की तरह एक कोने में पड़े रहोगे और घर वाले कबाड़ में बेच देंगे। क्यों? क्योंकि लोग बोलते हैं अरे मुझे क्या ज़रूरत है English की, तुम्हें ही ज़रूरत है भाई, बूढ़े हो या जवान, सबको ज़रूरत है English की। क्योंकि अभी English मीडियम स्कूल से बचेंगे, लोकल लैंग्वेज के मीडियम के स्कूल्स खत्म होने वाले हैं। आप अपने बच्चे को कौन से स्कूल में पढ़ाते हैं जरा बताओ? English मीडियम में पढ़ाते हो ना, तो फिर तो फिर English तो आनी चाहिए, वरना वो English बोलेगा, तुम अपनी मदर टंग बोलोगे और समझ में नहीं बात आएगी। इसलिए तो चाय लाओ को बोलेंगे get me a cup of tea. या तो सिंपल तरीका होता है, आप इससे बना लो। एक तरीका तो ये क्या हो गया, ये हो गई आपकी रिच लैंग्वेज कि आपने किसी से चाय बुलाई तो आपने कहा get me a cup of tea. अब आपको बोलना है कि सर मुझे ना इतनी कठिन नहीं आती है, आपने वर्ब कहाँ लगाई, ऑब्जेक्ट कहाँ लगाई, तो इससे बेटर है कि सर मैं सिंपल सीखना चाहता हूँ। बेटा सिंपल सीखना चाहता है तो देखो, चाय लाओ को हम अंग्रेजी में बोलेंगे वर्ब, तो वर्ब का मतलब होता है लाओ, लाओ को बोलते हैं ब्रिंग, तो ब्रिंग मतलब क्या होता है लाना, और चाय को क्या बोलते हैं टी, तो bring a cup of tea. कैसे बोलेंगे? Bring a cup of tea. लेकिन कप ऑफ टी तो बोलना ही है, एक कप चाय को कप ऑफ टी बोलते हैं। आपको बोलना है मेरे लिए एक ग्लास पानी लाओ, तो क्या बोलेंगे? Get me a cup of, get me a glass of water. समझ में आया कि नहीं आया? मेरे लिए, मेरे लिए एक ग्लास जहर लाओ, जहर पीना है, कैसे बोलोगे? Get me a glass of poison. ऐसे मत बोलना बेटा, है ना। चलिए, तो bring a cup of tea कहने का मतलब ये है, अगर आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म याद है तो आपको ऑब्जेक्ट ऑटोमेटिक आता ही है, आप सेंटेंस बना सकते हैं। तो आप चाहो तो रिच English भी बोल सकते हैं, आप चाहो तो सिंपल English भी बोल सकते हैं। अब ये तो मैंने थोड़ा कठिन लेवल बता दिया कि बस आपको करना क्या है, आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म याद होनी चाहिए। सर हमें कितनी वर्ब याद है? 500 वर्ब याद होनी चाहिए बेटा, 500 वर्ब याद होगी तो दिक्कत नहीं आएगी। अब सेंटेंस देखो, बहुत आसानी से सिखा रहा हूँ। मैंने कहा कि कपड़े धो, मैंने क्या बोला? कपड़े धो। कैसे बनाओगे? मैंने कहा, मैंने कहा कि, अ, अंग्रेजी सीखो, मैंने कहा अंग्रेजी सीखो, कैसे बोलोगे भाई? मैंने कहा यहां नाचो, मैंने कहा यहां नाचो, मैंने कहा वहां देखो, मैंने कहा वहां देखो। चलो फटाफट जरा इस सेंटेंसेस को बना के दिखाओ। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रखना है और फिर ऑब्जेक्ट रखना है। फटाफट इन सेंटेंसेस को चेट में ट्रांसलेट करो। ये मत समझना कि हमें आता है, है ना, आता है तो भी बनाओ, प्रैक्टिस हो जाएगी।
चलिए बना लिया। देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें सेंटेंस को पढ़ के उसमें से वर्ब को आइडेंटिफाई करना है। कपड़े धो, कपड़े धो को क्या बोलते हैं भाई? कपड़े धो। अच्छा कपड़े वर्ब है कि धो वर्ब है? कपड़े धो, धाओ नहीं भैया, धो होता है सर। कपड़े धो कैसे बोलेंगे? तो धोने को बोलते हैं वॉश। क्या बोलते हैं? वॉश। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म पहले लगा दी, वॉश। क्या धोना है? कपड़े धोना है, तो हमने बोला वॉश क्लोथ्स। ये कमांड दे दी हमने, कपड़े धो, वॉश क्लोथ्स। अंग्रेजी सीखो, सीखने को क्या बोलते हैं? लर्न। इसको लर्न नहीं पढ़ना है, अंग्रेजी में आर साइलेंट होता है, आपको पढ़ना है लर्न, लर्न नहीं पढ़ना है, ध्यान से पढ़ना वरना गड़बड़ हो जाएगी, घर वाले मारेंगे, है ना। तो लर्न, क्या लर्न? अंग्रेजी सीखो, लर्न English, लर्न English. इसको English नहीं पढ़ना है, स नहीं पढ़ना है, श पढ़ना है। थोड़ा हवा निकालो, आगे से निकालना है और कहीं से नहीं, श, ठीक है। यहां नाचो, नाचो को क्या बोलते हैं? डांस बोलते हैं। नाचो को क्या बोलते हैं? डांस। कहां नाचो भैया? यहां, तो हियर बोलेंगे, डांस हियर। क्या बोलेंगे? Dance here. वहां देखो, वहां देखो, देखने को क्या बोलते हैं? लुक। लुका ने देखना, कहां? वहां, तो इसकी फ्रेज आती लुक एट there. ये सारे वो सेंटेंसेस हैं जो आप बोलते हैं। आपको जितनी ज्यादा वर्ब याद होगी, मैंने कहा वहां भागो तो रन देयर, मैंने कहा आसमान में उड़ो, फ्लाई इन द स्काई, मैंने कहा अंडे उबालो, बॉयल दी एग्स, उबालो को बॉयल बोलते हैं, अंडे को एग्स बोलते हैं। मैंने कहा कि कपड़े पहनो, पुट ऑन क्लोथ्स। मैंने कहा कि पैसे उधार दो, लेंड मी सम मनी। मैंने कहा कि फटाफट लाइक करो, फटाफट लाइक करो, लाइक माय वीडियो। मैंने कहा कि अंग्रेजी सीख जाओ जल्दी, लर्न English सून। मैंने कहा कि अंग्रेजी बोलो, स्पीक English. मैंने कहा कि खाना खाओ, ईट फूड। मैंने कहा कि मुझसे दोस्ती करो, दोस्ती करो मुझसे, बी माई फ्रेंड्स। क्या बोलूंगा? बी माई फ्रेंड्स। तो आपको वर्ब याद होनी चाहिए। सर हमें ना वर्ब की 500 वर्ब कैसे याद करें, कहां से याद करें? तो मैं आपको बोल देता हूं बेटा, ये जो मेरी बुक है ना, इस बुक, ये पीडीएफ फॉर्म है बुक का, ये पीडीएफ अभी अवेलेबल नहीं है, हम आपको ये बुक घर ही पहुंचा देंगे। तो ये जो बुक है ना, इस बुक में आपको हमने 500 वर्ब एक जगह दे दिए। तो अगर मैं बात करूं यहां पर, तो यहां पर देखो पेज नंबर पर जाएंगे, वर्ब का चार्ट कहाँ है भैया? तो यहाँ लिखा है आपका, वेयर इट इज भाई, वर्ब लिस्ट पेज नंबर 279। तो 279 पेज नंबर पे आ जाओ भैया। कौन सा पेज चल रहा है? 279 नीचे है, ये देखिए, ये 500 वर्ब की लिस्ट है। तो आपको करना क्या है, और बहुत आसानी से याद करवाऊंगा मैं आपको। आपको करना क्या है, वर्ब कैसे याद करना है, मैंने वीडियो बना रखा है, आप इसको स्कैन करेंगे तो वर्ब का चार्ट आपको याद करने का तरीका आ जाए। देखो अट्रैक्ट मतलब होता है आकर्षित करना, आस्क मतलब होता है पूछना, अग्री मतलब सहमत होना। तो आपको 500 वर्ब याद होनी है। मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, अभी आगे पढ़ाऊंगा, होमवर्क दे रहा हूँ कि कल आपको 50 वर्ब याद करके लानी है। तो ये पूरा का पूरा 500 वर्ब का चार्ट है। मैं सीधा लास्ट में ले चलता हूँ आपको, एक से एक वर्ब है इस बुक में। मैंने कहा ना इस बुक में सब कुछ है जो आपको चाहिए। तो आप यहां पर देखेंगे the last page is this, 500 verb है और लास्ट वर्ब हमारी है जोन। जोन का मतलब होता है घेरना, ठीक है। तो 500 वर्ब इस बुक में आपको मिल जाएगी, चारों फॉर्म है, फटाफट इसको समझ लेना। अब आपको ये समझ में आ गया कि अगर हमें वर्ब याद होती है तो हम इंपरेटिव सेंटेंसेस बोल सकते हैं। तो अगर यहाँ पर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर देखो कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं दोस्तों। क्या एग्जाम्पल्स है? अंग्रेजी बोलो, स्पीक English. दरवाजा बंद करो, बंद करने को क्या बोलते हैं? क्लोज या शट। तो ध्यान रखना, दरवाजा बंद करने को क्लोज मत बोलना। ऐसी कोई भी चीज जिसको हम क्या करते हैं, जो चीज बड़ी हो और जिस चीज को हम नीचे गिराते हैं, अगर हमारा दरवाजा, अगर हमारा दरवाजा क्या हो, ऐसे हो, ऐसे ऊपर से नीचे वाला हो, तो उसे शट करते हैं, शट द डोर। ऐसे हो तो क्लोज करते हैं, ध्यान रखना। दरवाजा बंद करो, शट द डोर। डॉक्टर के पास जाओ, जाने को क्या बोलते हैं? गो बोलते हैं, जाने को गो, तो गो टू द डॉक्टर। इसकी जगह पर रिच English यूज करें तो see the doctor. Rich English में क्या बोलेंगे? सी द डॉक्टर, यानी कि डॉक्टर के पास जाओ या विजिट द डॉक्टर। अगला सेंटेंस है बड़ा सोचो बड़ा करो। कैसे बोलेंगे? बड़ा सोचो यानी कि थिंक बिग, बड़ा करो यानी कि डू बिग। सोनू एक कप चाय लाओ, किसी को बोलते ऑर्डर देते, आदेश देते। सोनू एक कप चाय लाओ, कैसे बोलेंगे? पहले ये देखो कि सब्जेक्ट क्या है, सोनू है, तो सोनू को हमने अलग कर दिया क्योंकि हमारा फॉर्मूला क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट। अब सोनू तो सब्जेक्ट आ गया, तो सब्जेक्ट को यहां लिख दिया और कॉमा लगा दिया। सोनू, फिर देखो bring a cup of tea, एक कप को क्या बोलते हैं, अ कप ऑफ टी। समझ में आया? आगे देखो चुप रहो, सबसे ज्यादा बोलते हैं चुप रहो। कैसे बोलोगे अंग्रेजी में चुप रहो? बी क्वाइट। देखो एक होता है क्विट, ध्यान रखना गलती कर देते हैं बेटा, ये क्विट होता है, इसका मतलब होता है त्यागना। क्या होता है? त्यागना या छोड़ना होता है, ठीक है। और एक होता है क्वाइट, यानी कि अगर यहां पर ई लग जाता है तो ये क्वाइट हो जाता है। बी क्वाइट मतलब बिल्कुल चुप रहो। कल अपनी कक्षा में उपस्थित रहो, तो कैसे बोलेंगे? उपस्थित रहना यानी कि अटेंड करना, अटेंड योर क्लास टुमारो। उसे बुलाओ, कॉल हिम। अब ये सारे के सारे सेंटेंसेस वो थे जो हमने जहां पर हमने वर्ब को रखा और हमने बनाया। हम हजारों सेंटेंस बना सकते हैं, इसमें कोई दो मत वाली बात है नहीं। जैसे यहां पर कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हैं और बहुत आसानी से आप इन्हें बना सकते हो। साबुन से अपने कपड़े धो लो, वर्ब क्या समझ में, धो लो। दिमाग ना जैसे ही कोई हिंदी सेंटेंस बोलता है धो लो, धो लो, ये आना चाहिए। फटाफट लाइक कर दो यार, है ना। ऐसे हाथ जोड़ के निवेदन करना पड़ता है, अच्छा नहीं लगता है। आप सब मैच्योर है, आप यूट्यूब पे वीडियोस देख रहे हैं, एक लाइक कर दो तो हमारा मोटिवेशन बना रहता है, ठीक है। साबुन से अपने कपड़े धो लो, wash your clothes with soap, ठीक है। अपने मोबाइल को ढूंढो, फाइंड योर मोबाइल, गेट की चाबी लाओ, bring the clay, bring the key of the gate, है ना। उस, उस लड़के के साथ ठहरो, स्टे विथ दैट बॉय। अब कहने का मतलब ये है कि मैं सबकी प्रैक्टिस करवाऊंगा, ये सेंटेंसेस मैं आपको दे दूंगा। ये पूरा का पूरा पीपीटी कहाँ मिलेगा? टेलीग्राम पर मिलेगा दोस्तों। ये पूरे नोट्स है ना, टेलीग्राम एक ऐप आता है, टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड कर लेना, वहाँ पर Mass Study को ज्वाइन कर लेना, तो पे क्लास जैसे ही खत्म होगी वहाँ पर ये पूरा पीपीटी जो हमने बनाया है आपको डाल दें। अभी मैंने आपको इतना सिखाया कि कोई काम करो उसके लिए हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और क्या करते हैं, हम लोग ऑब्जेक्ट लगाते हैं। जैसे पत्र लिखो, राइट लेटर, पानी पियो, ड्रिंक वाटर, खाना खाओ, ईट फूड। लेकिन जब आपको ये बोलना हो कि ऐसा मत करो यार, ऐसा मत करो, तो क्या करोगे भाई? ऐसा मत करो तो आपको आगे डोंट लगाना होता है। तो आप सबसे पहले डोंट लगा दोगे और फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट लगा दोगे। यहां मैं आपको अलग से समझा देता हूं। देखो ऑर्डर ना, जब भी आप किसी को ऑर्डर देते हो दोस्तों तो वो दो प्रकार के होते हैं। एक तो ऑर्डर होता है आपका पॉजिटिव ऑर्डर। पॉजिटिव ऑर्डर में आप क्या करते हो, सिंपल किसी काम को करने के लिए बोलते हो, उसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट लगा देते हो। एक होता है नेगेटिव ऑर्डर। नेगेटिव ऑर्डर क्या होता है इस बात को समझो। नेगेटिव बात में आप किसी को कोई काम न करने के लिए बोलते हो, तो वहां पर आप क्या करोगे बेटा, आगे डोंट लगा दो, डोंट लगाने के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा दो, ऑब्जेक्ट लगा दो। बार बार बोलोगे तो समझ में आ जाएगा। जैसे मैं यहीं पर आपको बना के दिखाता हूं। जैसे मैंने कहा, मैंने कहा कि जोर से बोलो, मैंने क्या बोला, जोर से बोलो। तो इसको अंग्रेजी में कैसे बोलेंगे, एक ऑर्डर है, जोर से बोलो, तो बोलो को बोलते हैं स्पीक, है ना, बोलने को बोलते हैं स्पीक, और जोर से बोलने के लिए हमने क्या लगा दिया, लाउडली, स्पीक लाउडली। लेकिन अगर हमें किसी को मना करना हो तो दोस्तों, तो मना करना हो तो आप यहां पर बोलेंगे जोर से मत बोलो। कोई आपके सामने जोर से चिल्लाता है, जोर से मत बोलो, जोर से मत बोलो। कैसे बोलेंगे भाई जोर से मत बोलो? तो इसके लिए ये जो मत लगा है ना, इसके लिए डोंट लगा देना है। यहां तक समझ में आ गया? समझ में आया यहां तक? यहां तक समझ में आया कि नहीं आया? बहुत सिंपल है। मत के लिए क्या लगा दिया, डोंट, वर्ब की first form speak, don't speak loudly. समझ में आया? जैसे मैंने यहां पे कहा कि ड्रिंक वाटर, पानी पियो, तो क्या बोलेंगे, ड्रिंक वाटर। मैंने कहा पानी मत पियो, कैसे बोलेंगे, डोंट Drink water. समझ में आया? Now you have to practice guys. कैसे प्रैक्टिस करना है बेटा? यहाँ देखो, यहाँ देखो, मेरे साथ चलो, डोंट वॉक विथ मी। मेरे पीछे मत आओ, डोंट फॉलो मी। हम बोलते ना मुझे मत घूरो, डोंट स्टेयर मी। आपको आगे डोंट लगाना है बार बार, डोंट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर डोंट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। मैंने कहा नाचो मत, डोंट डांस। अरे यहाँ मत नाचो, डोंट डांस हियर। मैंने कहा कि, मैंने कहा कि अंग्रेजी में बात मत करो, डोंट टॉक इन English. मैंने कहा कि यहाँ पर कचरा मत फैलाओ, डोंट स्प्रेड गार्बेज हियर। मैंने कहा कि तेज मत चलो यार, डोंट वॉक सो फास्ट। मैंने कहा कि भैया प्लीज मुझे परेशान मत करो, डोंट बॉदर मी। मैंने कहा कि प्लीज है ना मेरे सर पे मत मंडराओ, don't dance over my head. आप हजारों सेंटेंस बोल सकते हैं, आपको समझ में आना चाहिए, आइडिया समझ में आया। अगर आपको पॉजिटिव बोलना है तो आपको क्या करना पड़ेगा यहाँ, अगर आपको नेगेटिव बोलना है तो आपको डोंट लगाना है, ठीक है। ये सारे सेंटेंसेस आप पढ़ लेना, मैंने पढ़ा दिए हैं वैसे। अब ये रिक्वेस्ट वाले इसके पहले कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं। चलिए मैं देखता हूँ कि आपको कितना आता है, मैं देखता हूं कि आपको जो मैं पढ़ा रहा हूं कितना समझ में आ रहा है। अच्छा अभी आपकी बारी है, मैंने आपको कंसेप्ट बता दिया है ना, I have told you concept, तो कंसेप्ट बता दिया है तो अब आपको प्रैक्टिस करना है। मेहनत करो, तो देखो मेहनत करने को क्या बोलते हैं, वर्क हार्ड। देखो करने को, काम करने को वर्क बोलते हैं और मेहनत को हार्ड वर्क। तो या तो हम ऐसे बोल सकते हैं इसको, कैसे बोल सकते हैं सर, डू हार्ड वर्क। तो डू आने करो और मेहनत को बोलते हैं हार्ड वर्क, तो डू हार्ड वर्क। बस ये बन गया सिंपल। अभी आपको समझ में आएगा। देखो तुम वहां बैठ जाओ, ये तुम आ गया ना यहां पर, इस तुम को वहां पर अलग लिख दो, यू, यू लिख दिया, फिर कॉमा लगा दिया। अब मेन सेंटेंस क्या है, वहां बैठ जाओ, तो वर्ब क्या है, बैठना, तो बैठने को बोलते हैं सिट, तो सेंटेंस बनेगा यू सिट देयर। क्या बोलोगे, यू सिट देयर। जैसे अगला सेंटेंस देखो, अगला है अब हम अब, अब हम लोग चलें, अब हम लोग चलें, तो इसको कैसे बोलेंगे, shall we move now, shall we move now, इस तरीके से हम बनाएंगे। सोनू एक कप चाय लाओ, कैसे बनाएंगे, सोनू एक कप चाय लाओ, तो सोनू हमने अलग लिखा, कॉमा लगाया, एक कप चाय लाओ, वर्ब क्या है लाना, तो आप बोलेंगे bring, bring a cup of tea, bring a cup of tea. अगला सेंटेंस है कोई टैक्सी बुलाओ, अरे कोई गाड़ी तो बुलाओ, कोई टैक्सी बुलाओ, तो यहां पर वर्ब क्या है, ये कोई वर्ब है क्या, नहीं। टैक्सी वर्ब है क्या, नहीं। बुलाओ, हाँ सर बुलाओ वर्ब है, तो पहले वर्ब लिखेंगे। बुलाने को बोलते हैं कॉल, कॉल द टैक्सी। जैसे कोई एक्सीडेंट होता है तो हम क्या बोलते हैं, कॉल द एम्बुलेंस। क्या बोलते हैं, कॉल दी एम्बुलेंस। कोई टैक्सी बुलाओ तो क्या बोलते हैं, कॉल दी एम्बुलेंस। तो हमने समझ लिया। अगला देखो, सीधे खड़े रहो, आपको कई बार बोला जाता है सीधे खड़े रहो भाई, खड़े रहना यानी कि स्टैंड, और सीधे को हम बोल सकते हैं स्ट्रेट, या हम यहाँ बोलेंगे स्टैंड प्रॉपरली। क्या बोलेंगे? स्टैंड प्रॉपरली, ठीक है। कल मुझसे मिलो, कई बार आप बोलते हैं कल मुझसे मिलो, आपने आदेश दिया, तो यहाँ पर वर्ब क्या है? कल वर्ब है क्या? नहीं, टुमारो तो एडवर्ब होता है। मुझसे यानी कि मी होता है, और मिलो यानी कि मीट होता है, तो मिलने को मीट बोलते हैं। तो यहाँ पे लिखो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मीट मी। और दोस्तों जब भी किसी वाक्य में टाइम आता है ना, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, 10 बजे, 11 बजे, जब भी किसी वाक्य में टाइम आता है ना, उसको हमेशा लास्ट में लिखा जाता है। लास्ट में कहाँ लिखा जाता है? लास्ट में लिखा जाता है। तो मीट मी टुमारो, कल मुझे मिलो, तो मीट मी टुमारो। अगला सेंटेंस, पेड़ के नीचे बैठो, पेड़ है उसके नीचे बैठो, वर्ब क्या है? बैठना, बैठना, वर्ब क्या है? बैठो। तो बैठने को क्या बोलते हैं? सिट। और सिट कहाँ पर सिट? पेड़ के नीचे, तो under the tree, sit under the, sit under, under the tree, ये हो गया। अगला, यहाँ से वापस जाओ, आदेश दे रहे हैं, यहाँ से वापस जाओ, कैसे बोलेंगे? जाने को बोलते हैं गो, तो हम बोलेंगे go from here. Last sentence, go back, ऐसे बोलेंगे गो बैक फ्रॉम हियर, है ना, वापस को बोलेंगे बैक, तो go back from here, go back from here, यहाँ से वापस जाओ। अपनी पुस्तक को अभी पढ़ो, अपनी पुस्तक को अभी पढ़ो, तो हम बोलेंगे read this book now, read your book now. समझ में आ गया? तो गाइस ये वो सिंपल सेंटेंसेस है जिनको आप प्रैक्टिस करोगे ना तो बहुत आसानी से आ जाएगी। मैं 60 क्वेश्चन की प्रैक्टिस शीट आपको दे रहा हूँ। कितनी 60? मैं करवा नहीं रहा हूँ, मैं करवाऊँगा तो रात भर लग जाएगा। ये आपके लिए है। सर हमें तो आंसर पता नहीं है। बेटा आंसर नहीं पता है ना, आंसर नहीं पता है तो आंसर भी दे रखे हैं, ये आंसर भी मैं शेयर कर दूँगा, टेंशन नहीं लेने का, मैं हूँ ना, टेंशन नहीं लेने का। पहले आप क्या करना, अभी क्लास खत्म नहीं है, अभी दो टॉपिक और पढ़ाऊँगा, भागना नहीं, डेढ़ घंटे की क्लास है, जब तक नींद नहीं आती है ना पढ़ना है, क्योंकि 7 दिन में अंग्रेजी सिखाऊँगा तो कम से कम डेढ़ घंटा तो चाहिए ना दोस्त। तैयार होए। देखो मेरी स्पीड थोड़ी ज़्यादा है, मैं नॉर्मली इतनी स्पीड से नहीं पढ़ाता हूँ, मैं बहुत आराम से पढ़ाता हूँ, सिस्टमेटिक पढ़ाता हूँ, लेकिन 7 दिन के अंदर मुझे English सिखानी है तो कुछ टॉपिक को थोड़ा फास्ट खींचना पड़ेगा दोस्त, ठीक है। वैसे आज शुरुआत में काफ़ी ज्ञान दे दिया, कल वो ज्ञान नहीं दूँगा, कल सीधा पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो ये 60 क्वेश्चंस है, यू ऑल हैव टू, इनको 60 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस को हमने बनाया है, इनके आंसर्स यहाँ पर दे रखे हैं बेटा, तो इनके आंसर्स को आप चेक कर लेना, ठीक है। अभी अगला टॉपिक शुरू करते हैं, हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। तो हमारा अगला टॉपिक बहुत सिंपल सा टॉपिक है, वो सिंपल सा टॉपिक है आपका यूज ऑफ लेट।
अब ये लेट भी ऐसा टॉपिक है, इसको पहले हम लेट्स को पढ़ लेते हैं। किसको पढ़ लेते हैं? लेट्स को पढ़ लेते हैं। तो ये लेट, लेट्स एक ऐसा टॉपिक है दोस्तों जिसका फुल फॉर्म पता है आपको क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है लेटस। क्या होता है? लेटस। अब कुछ बच्चे ये गलती मत करना कि सर, है ना, कुछ बच्चे ये गलती मत करना कि सर ये तो पढ़ा हुआ है। देखो मेरे साथ पढ़ोगे तो कुछ ना कुछ नया हमेशा मिलेगा, बस आप लाइक नहीं करते तो मुझे थोड़ा बुरा लग जाता है। क्या लग जाता है? बुरा। आप कब से एक घंटे से मेरे साथ जुड़े हुए हैं लेकिन आपने अभी भी लाइक नहीं किया, अच्छी बात नहीं है ना दोस्तों ये। फटाफट लाइक करो यार, क्या नाराज करते रहते हो टीचर को, लाइक करो फटाफट। चलिए लाइक करिए, अरे लाइक करो भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए नाउ लेट्स क्या होता है बेटा, ये एक ऐसा टॉपिक है जिसका इस्तेमाल हम बहुत ज़्यादा करते हैं। अगर कोई व्यक्ति आज पहली बार मेरी क्लास में आया है, अगर वो भी पढ़ेगा ना तो उसको भी टॉपिक आज ही आ जाएगा और आज से बोलना भी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमने इंपरेटिव सेंटेंस को सीख लिया। इंपरेटिव सेंटेंसेस में हमने ये सीखा कि किस तरीके से हम लोग आदेश देते हैं और किस तरीके से किसी काम को मना करने के लिए बोलते हैं। कंक्लूड करूं तो यही मैंने बोला कि भाई वर्ब को याद कर लो। अगर आपको 400-500 वर्ब याद है तो आप हजारों सेंटेंसेस बोल सकते हैं, बस आपको ऑब्जेक्ट लगा देना है। और अगर किसी काम को मना करने का बोलना है तो आपको डोंट लगा देना है। अब लेट्स समझो, लेट्स का मतलब होता है, इसका अगर हम शाब्दिक अर्थ देखें तो it means कि चलो कोई काम करते हैं, चलो कोई काम करते हैं, चलो कोई काम करते हैं, ये इसका मीनिंग होता है। अगर आपको ऐसे वाक्य बनाना हो तो आपको सबसे पहले सेंटेंस में आगे आपको लेट्स को रखना है, है ना, और फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म रखना है, और फिर अगर कोई ऑब्जेक्ट दिया हो तो वो रख देना है। जैसे मैंने कहा कि चलो अंग्रेजी सीखते हैं, चलो अंग्रेजी सीखते हैं। अब देखो, चलो अंग्रेजी सीखते हैं, या अंग्रेजी भी नहीं रखे, चलो सीखते हैं, ऐसा हमने बोला, चलो सीखते हैं। तो यहां पर आप देखो कि जब कोई ऐसा वाक्य बोला जाता है, है जिसमें किसी काम को सामूहिक रूप से करने की बात कही हो, एक साथ कोई काम करने की बात कही हो, तो वहां पर हम लेट्स लगाते हैं। चलो को क्या बोलेंगे? लेट्स बोलेंगे। यहां तक समझ में आ गया। अब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, अब मैं आपको वही तो सिखा रहा हूं बेटा कि 50 वर्ब कल याद करके क्लास में आना। सर वर्ब की लिस्ट कहाँ मिलेगी? भैया किताब ऑर्डर कर दो, Mass Study App की लिंक चैट में सबसे ऊपर दी है। सबसे पहला काम करो, ऐप डाउनलोड करो और किताब को ऑर्डर कर दो। सर कौन सी किताब की बात कर रहे हो, हम तो लेट आए। बेटा मेरी बुक पब्लिश हो चुकी है, हजारों कॉपीज बिक चुकी है, कल तक एक लाख कॉपीज बिक जाएगी। सर क्या करना है, Mass Study App पर जाओ, इसको ऑर्डर करो, आपके घर पर, आपके घर पर दो से तीन दिन, खूब से खूब चार दिन में ये बुक आ जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब यहाँ देखिए लेट्स, लेट्स के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म सीखना, let's learn, let's learn English. आसान है ना? एक सेंटेंस और देखते हैं फिर आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा। चलो नाचते हैं, शादी देख लिया आपने, और जैसे आपने शादी देखी, चलो नाचते हैं, तो आपका मन भी करा नाचने का, है ना? आपने देखा ही होगा शादियों में गर्मी बहुत आ जाती है, दो चार लोग नाच रहे हैं तो सबका मन करता है चलो हम भी नाचते हैं, तो चलो नाचते हैं। लेकिन अगर आपको बोले कि इसको English में बोल के दिखाओ तो फिर बैठ जाओगे, अरे नहीं English नहीं आती, नाच के दिखा देंगे पर English में नहीं बोल पाएंगे। तो बहुत आसान है, चलो के लिए क्या लगाओगे सर, लेट्स लगाएंगे। आज याद कर लो, चलो मतलब लेट्स, चलो कोई काम करते हैं लेट्स लगाना है, लेट्स। नाचने को क्या बोलते हैं, डांस बोलते हैं। अब बेटा ये सेंटेंसेस हजारों वाक्य बोल सकते हैं। चलो गाते हैं लेट्स सिंग, चलो खाते हैं लेट्स ईट, चलो दौड़ते हैं लेट्स रन, चलो पढ़ते हैं लेट्स स्टडी। क्या बोला? चलो पढ़ते हैं, ऐसा कभी बोला है? ऐसा मन करता है चलो पढ़ते हैं? सर मन तो बहुत करता है लेट्स स्टडी बोलने का, पर जब किताब देखते हैं ना तो सामने एनिमल दिखाई देता है, इसलिए मन नहीं करता पढ़ने में। आधा घंटा फोकस करते हैं, फिर मन करता है थोड़ा इंस्टाग्राम चला लूं, थोड़ा व्हाट्सअप चला लूं, और व्हाट्सअप व्हाट्सअप के चक्कर में वाट लग जाती है। भैया छोड़ दो, अपने ज़िंदगी का कीमती समय खुद पर लगाओ। मैं बच्चों को हमेशा बोलता हूँ कि क्या हमारी लाइफ में इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या है हमें नहीं पता है क्या? अपने टाइम का हिसाब रखो। जो व्यक्ति टाइम को वेस्ट करता है ना, वो अपनी ज़िंदगी को वेस्ट करता है। पता चले अंग्रेजी जैसी चीज़ जिसको आप एक दो महीने में सीख सकते हो, ज़िंदगी भर लगा देते हो। Why does it happen? Because you people do not focus on a one work continuously. हम एक चीज को प्रॉपर पढ़े तो हम कुछ भी कर सकते हैं, but we do not focus and this is the biggest problem. चलो नाचते हैं, लेट्स डांस। अब अगला सेंटेंस देखो, अब मैं ऑब्जेक्ट लगाऊंगा, थोड़ा बड़ा सेंटेंस बनाते हैं। चलो चलो आ, चलो क्या करते हैं, चलो कार चलाते हैं, चलो कार चलाते हैं, चलाते हैं। अब यहां पर ना ऑब्जेक्ट भी आ गया है। सबसे पहले चलो के लिए क्या लगाओगे, लेट्स लगाओगे, लेट्स लगा दिया, लेट्स। और चलाने के लिए drive, let's drive the car. इसको कैसे बोलेंगे, कार आर। देखो ये अगर आपको आर बोलना हो ना, अंग्रेजी में आर को प्रोनाउंस करने के लिए आपको अपनी जो टंग है ना उसको फोल्ड करना है। Let's play, let's let's drive the car, tongue को फोल्ड करो, टंग को फोल्ड करो, अंग्रेजों जैसी अंग्रेजी निकलेगी। मेरे मुंह में मच्छर नहीं घुस जाए भैया, मत परेशान कर यार। मस्किटो नॉट मॉस्किटो, मस्किटो, ठीक है। चलिए तो लेट्स ड्राइव द कार। एक और सेंटेंस देखते हैं, जैसे मैंने कहा चलो चलो खाना खाते हैं। हाँ ये मन तो बहुत करता है, चलो खाना खाते हैं। कैसे बोलेगा दोस्त चलो खाना खाते हैं? तो यहां पर बोलना है आपको लेट्स, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ईट, ऑब्जेक्ट क्या है, फूड। तो हमने दोस्तों यहां पर दो पैटर्न के सेंटेंसेस देखे। क्या है दो पैटर्न? एक तो चलो कोई काम करते हैं, और एक पैटर्न हमने देखा कि चलो ये ऑब्जेक्ट पर काम करते हैं। चलो स्कूल चलते हैं तो क्या बोलेंगे? चलो स्कूल चलते हैं तो क्या बोलेंगे? लेट्स गो टू स्कूल। मैंने कहा चलो यार एक काम करते हैं, कपड़े धो लेते हैं, let's play, let's wash clothes. मैंने कहा चलो एक काम करते हैं यार अपन ना उसका दरवाज़ा खटखटाते हैं, लेट्स नोक हिज डोर। अब हमें वर्ब नहीं याद होती, दरवाज़ा खटखटाने को क्या बोलते हैं, नोक बोलते हैं, पर हमें आता नहीं है। इसलिए मैं चाहता हूं कि बेटा 500 वर्ब याद करनी है ना, 50-50 वर्ब रोज याद करो। कितनी वर्ब याद करोगे? 50-50। सर कहाँ मिलेगी? मैं फिर बोल रहा हूँ, ये दी रखी है, ठीक है। ये सारी वर्ब्स अगर आपके पास पीडीएफ में हो तो ठीक है, नहीं तो बुक खरीद लो, बुक काम में आएगी। तो ये रोज याद करना है। जैसे विजिट मतलब भेंट करना, तो विजिटेड, विजिटेड, विजिटिंग याद करना, सेंटेंस बनाना कि चलो विजिट करते, चलो उसके घर चलते हैं, लेट्स विजिट हिज हाउस। जैसे आपको याद है कि चलो है ना गायब हो जाते हैं, चलो गायब हो जाते हैं, तो अगर आपको याद होगा तो आप बोल पाओगे वेनिश का मतलब होता है गायब होना, लेट्स वेनिश टुडे, आज गायब हो जाते हैं। यानी कि जितना वर्ब्स आपको याद होगी, अगर मुझे कोई पूछे ना कि सर अंग्रेजी मैं सीखना चाहता हूं तो मैं सबसे पहले क्या काम करूं, तो मैं बोलूंगा सबसे पहली फुर्सत में वर्ब याद कर ले। अगर सर कितनी वर्ब याद कर लूं, इनिशियल लेवल पर तो आप 50 वर्ब याद करो, फिर अगले दिन 50 वर्ब याद करो, ऐसे 50 करते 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 आप 4-5 दिन में 500 वर्ब याद हो जाएंगे। सर 10 वर्ब दो ना, बच्चे बोलते हैं सर 10 वर्ब दो याद करने को। भैया मेरे, लोग मार्स पे जा रहे हैं, नासा में जा रहे हैं, लोग बड़े-बड़े इसरो में जा रहे हैं, लोग क्या नहीं कर रहे हैं, और तुमसे 50 वर्ब याद नहीं होगी। इतने बड़े घासीराम हो क्या? सर घासीराम नहीं है, खुद को घासीराम मानते हैं। हाँ, दैट्स द पॉइंट कि हम लोग कमजोर नहीं होते हैं, हम लोग कमजोर खुद को मानते हैं। जैसे many of my friends tell me, अरे English तो सीखना चाहता हूं पर टाइम नहीं है। मैं बोलता हूं खाना खाने को टाइम है? हाँ सर है ना। मैं बोलता हूँ पानी पीने को टाइम है, है ना? सोने को टाइम है, है ना? दोस्तों के लिए टाइम है, है ना, है ना, है ना सर। मैं बोलता हूँ वीडियो देखने के लिए टाइम है? हाँ है ना। खुद के लिए टाइम नहीं है। अच्छा मेरे पास 25 घंटे है क्या? 25 घंटे मेरे पास दिन में? नहीं सर, आपके पास भी 24 घंटे हैं। अच्छा अंबानी के पास 25 घंटे हैं? नहीं सर, उसके पास भी 24 घंटे हैं। हम सबके पास 24 आवर्स है दोस्तों।
It depends on us कि हम इन 24 आवर्स में दुनिया के लिए कितना टाइम निकालते हैं, खुद के लिए कितना टाइम निकालते हैं। मैं आप लोगों को आगे बढ़ते हुए देखना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि English कम्युनिकेशन आपके करियर में हर्डल ना बने, आपके करियर में ऑब्स्टिकल ना बने, और इसके लिए मैं चाहता हूं कि खुद के लिए एक घंटा निकालना है। अगर नहीं निकाला तो प्रॉब्लम हो जाए। इतने सिंपल तरीके से पढ़ाता हूं यार, मैं तो और भी आराम से पढ़ाता हूं, पर चूंकि सात दिन में कोर्स खत्म करना है इसलिए बेटा मैं थोड़ा जल्दी कर रहा हूं। तो चलो कोई काम करते हैं तो हमें क्या करना है, लेट्स लगाना है। अब जितनी भी वर्ब्स याद होती है ना आपको, इन सबको सेंटेंस बनाना, तो वो साठ क्वेश्चन ये और पचास क्वेश्चन आपको ये बनाना है। ये पचास क्वेश्चन मैं ग्रुप में डाल दूंगा, ठीक है। अगर आपके पास बुक नहीं है तो बुक में टॉपिक है लेट्स वाला, उसमें से प्रैक्टिस कर लेना। सर हमें तो पता ही नहीं है। देखो सबसे पहले क्या करना है बेटा, आपको इंडेक्स में जाना है। कहाँ जाना है? इंडेक्स में। देखो ये हमारे इंडेक्स है और यहाँ पर एक टॉपिक है, ये देखो यूज ऑफ लेट्स। सर थोड़ा सा बड़ा करके दिखाओ, दिख रहा है use of let's, chapter number ten. मैंने आपको कंसेप्ट समझा दिया है। Chapter number ten use of let, let's, ये chapter number eleven use of let's, page number fifty three. तो चलिए हम पेज नंबर फिफ्टी थ्री पे चले जाते हैं। तो कहाँ है भैया फिफ्टी थ्री, कौन सा पेज आ गया यार ये तो। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, थोड़ा छोटा करिए। हाँ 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 हाँ, अरे बहुत आगे आगे भाई, पेज नंबर फिफ्टी थ्री है ना। चलिए पेज नंबर फिफ्टी थ्री पे चलते हैं। I am just showing you, मैं आगे पढ़ाऊंगा, ये मत सोचना कि क्या हो रहा है। फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री कहाँ है भाई, आगे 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 आगे, गो अहेड। ये रहा, देखो ये टॉपिक है दोस्तों, देखो ये टॉपिक है बुक में, ये बुक की पीडीएफ है पर आपको हार्ड कॉपी लेनी। ये टॉपिक है लेट्स, लेट्स क्या होता है यहां पर लिखा है। तो आप, मैंने आपको कंसेप्ट समझा दिया है कि सबसे पहले लेट्स रखना और लेट्स के बाद आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रखना, इसके बाद आपको प्रैक्टिस करनी है। तो आपको यहां पर ना ये सिक्सटी क्वेश्चंस मिल जाएंगे लेट के। चलो कुछ खाते हैं, लेट्स ईट समथिंग, क्या लिखा है, चलो कुछ खाते हैं, लेट्स ईट समथिंग। या खाली स्थान भी दिया है, बुक में ही प्रैक्टिस करना है, कहीं अलग से प्रैक्टिस नहीं करना है। चलो श्रृंगार करते हैं, लेट्स, लेट्स गेट रेडी या लेट्स डेकोरेट। चलो उसे फोन लगाते हैं, लेट्स कॉल हिम। आओ मूवी देखें, आओ चलो मूवी देखते हैं, टाइम बर्बाद करते हैं और एनिमल मूवी देखकर जिंदगी को खराब करते हैं। एनिमल मूवी कोई मूवी नहीं है, वहां पे आपको जानवर बनना दिखाया गया, जानवर कैसे बने। प्लीज डोंट वॉच एनिमल, मैं खुद बोलता हूँ। सर ऐसा क्यों बोल रहे हो? देखो उसमें ना एडल्ट मूवी है वो, हम जैसे लोगों के लिए नहीं है, ठीक है। तो चलो मूवी देखिए, लेट्स वॉच मूवी। चलो कुछ बात करते हैं, लेट्स टॉक समथिंग यार, लेट्स टॉक समथिंग। हम बोलते हैं ना चलो कुछ करते हैं, लेट्स डू समथिंग, लेट्स बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। चलो मेले में चलते हैं, मेले को क्या बोलते हैं सर? अटक गया ना घासीराम, इसलिए बुक, बुक में लिखा है मेले को फेयर बोलते हैं, fair, let's go to the fair. चलो एक दूसरे की मदद करें, लेट्स हेल्प ईच अदर, एक दूसरे को बोलते हैं ईच अदर। देखो अंग्रेजी के रोज एक घंटे क्लास में आओगे ना कुछ सीखो ना सीखो, लेकिन आप लोगों की वोकैबुलरी अच्छी करवा दोगे, क्योंकि जैसे माहौल में जाते हैं ना वैसे हमारा दिमाग चलता है। ओटले पे बैठ के, बाहर गली में बैठ के लोगों की बुराई करने के बजाय एक घंटा मेरे साथ आओगे तो you will become perfect in English, क्योंकि बेहतर सीखोगे आप, बेहतर समझोगे आप। ये टॉपिक हो गया, आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है, ये टॉपिक हो गया, ये लेट्स हो गया। अब अगला टॉपिक लेते हैं लेट। अगला टॉपिक क्या है बेटा? लेट है। अब देखो ये लेट्स का छोटा भाई, वो क्या है? लेट्स बड़ा भाई है, ये लेट का छोटा भाई। इसका मीनिंग होता है कोई काम होने दो, कोई काम होने दो। इसका मीनिंग होता है कोई काम होने दो। कैसे बोलोगे भाई कोई काम होने दो? सर हमको तो पता है, सीख ले भाई। देखो कई बार क्या होता है कि हम ना ये फॉर्मूला लगाते हैं, लेट लगाना है, इसके बाद ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन लगाना है, ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन, उसके बाद आपको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाना है और फिर आपको वाक्य बनाना है। अब कई बच्चों को लग रहा होगा सर ये तो बहुत बड़ा वर्ड है, what is this sir objective pronoun. अरे कुछ नहीं होता है, एक झटके में समझ में आ जाएगा, बस हिम्मत नहीं हारना। आप अंग्रेजी सीखोगे सात दिन में, हिम्मत नहीं हारना। देखो जैसे मैंने कहा, मैंने बोला कि है ना, मैंने बोला कि उसे जाने दो, उसे जाने दो, ये सेंटेंस है। अब मीनिंग क्या निकलता है? जब भी किसी सेंटेंस के लास्ट में दो शब्द आ जाए, क्या आ जाए? दो। जैसे कि हम किसी को अलाउ कर रहे हैं कुछ काम करने के लिए, उसे खाने दो, उसे जाने दो, उसे बैठने दो, उसे पढ़ने दो। कई बार हम पढ़ाई करते रहते हैं, हमारे भाई बहन आके हमारे बाल खींचते हैं, हम क्या बोलते हैं? अरे भाई तेरे हाथ जोड़े, मुझे पढ़ने दो। यही बात आपको English में बोलनी है कि I request you please let me study. तो let me study मतलब मुझे पढ़ने दो, let me study. अच्छा बच्चे पूछे सर बुक का प्राइस कितना है? तीन सौ बीस रुपए बेटा, तीन सौ बीस रुपए में आपके घर आ जाएगी, डिलीवरी फ्री है, डिलीवरी कोई चार्जेस नहीं है, भले आपका घर लेह लद्दाख में हो, कश्मीर में हो, अमेरिका में हो, अमेरिका नहीं इंडिया में ही, अभी हम आउट ऑफ इंडिया डिलीवरी नहीं है। मेरे पास हज़ार बुक्स के ऑर्डर पड़े हुए हैं आउट ऑफ इंडिया के, पर हम आउट ऑफ इंडिया अभी थोड़ा सा बैन लगा हुआ है, इसलिए पहुंचा नहीं पा रहे हैं, है ना। तो अभी इंडिया में डिलीवरी है, कुछ दिनों बाद हम लोग आउट ऑफ इंडिया डिलीवरी पूरी करें, क्योंकि इंडिया में हम सप्लाई नहीं कर पा रहे, इतनी डिमांड्स ही आ रही। तो तीन सौ बीस रुपये की बुक है और डिलीवरी फ्री है, आप बुक करोगे तीन सौ बीस रुपये में बुक आपके घर आ जाएगी। जिंदगी भर पढ़ना, सब भाई बहन पढ़ना। उसे जाने दो। तो देखो सबसे पहले मुझे क्या चाहिए? लेट चाहिए, तो मैंने यहाँ पे लेट लगा दिया, स्ट्रक्चर से चलना है, लेट लगा दिया। अब ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन, तो ये उसे को अंग्रेजी में बोलते हैं शी या ही मान लेते हैं, ही मान लेते हैं, ही बोलते हैं, तो ही तो सब्जेक्ट है, इसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म क्या है? तो इसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म है हिम। तो हमें यहां पर ये नहीं लगाना है, सब्जेक्टिव फॉर्म नहीं लगाना है, हिम लगाना है। तो यहां पर उसे के लिए हम लगा देंगे हिम। और फिर चाहिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, जाने दो, तो जाने दो के लिए हम लगाएंगे गो। तो सेंटेंस क्या बनेगा? Let him go. समझ में आ गया? अभी फ्लिपकार्ट पर नहीं है, फ्लिपकार्ट, फ्लिपकार्ट पर एक हफ्ते बाद अवेलेबल होगी बेटा, फ्लिपकार्ट अमेजॉन पे एक हफ्ते बाद अवेलेबल होगी। बुक सिर्फ Mass Study App पर मिल रही है और आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं W W dot mass study dot in, ये इन लगाना है, डॉट कॉम नहीं लगाना है। इस वेबसाइट पर जाओगे वहां से भी अपनी बुक को ऑर्डर कर सकते हैं आप, और आप ऐप से भी कर सकते हैं। जहां पर जाना है वहां से कर दो, या फिर नीचे दिए गए नंबर पर हमें कॉल करना। अभी तो मोबाइल्स बंद हो गए होंगे, कल दिन में 11 से 5 के बीच में कॉल करना, हम आपसे बात करके आपके घर बुक पहुंचा देंगे। ठीक है बेटा। देखिए तो समझ में आया कि सर ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन तो मुझे याद ही नहीं है। अरे याद नहीं है तो मैं याद करवा देता हूं ना, टेंशन कहाँ ले रहा है। देखो ये दो कॉलम बना लिए, अब यहां पर मैंने लिख दिया आपके सब्जेक्टिव प्रोनाउन और यहां पर मैंने लिख दिया objective pronoun. Now see sir कौन कौन से होते हैं, तो सबसे पहले मैंने कॉलम बना लिए यहां पर। एक बार में याद हो जाने चाहिए आपको, है ना, सब समझदार है, बुद्धिमान है, घासीराम नहीं हो तुम लोग। देखो सबसे पहले आई का ऑब्जेक्टिव फॉर्म क्या होगा, ये ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन क्या होगा, तो ये होगा आई का मी। अच्छा बताओ शी का क्या होगा, हर होगा। ही का क्या होगा, सर अभी तो आपने बताया हिम होगा। दे का क्या होगा बताओ जरा फटाफट बोलो। सर दे का देम होगा। सर ये बताओ सर you का क्या होगा, अरे यू का यू ही होगा भाई। और क्या बचा सर, वी, वी का क्या होगा, अस होगा। और नाम आ जाए तो नाम का नाम रहेगा। तो ये याद कर लो चार्ट कि आई का मी, वी का अस, दे का देम, दे का हो गया ना देम, she का हर, ही का हिम, ये याद करना पड़ेगा। इसकी कोई शॉर्टकट ट्रिक नहीं है भाई। जय भीम भाई साहब, एक भाई बोल रहे जय भीम, जय भीम भैया, हम तो सबको मानते हैं, ठीक है। तो हम क्योंकि दिल में हिंदुस्तान है तो सभी धर्मों का सम्मान मेरे लिए तो इक्वल है, तो जो आप बोलोगे उसमें राजी है। बस मेरा पर्पस है कि सबसे इंसान को सबसे अच्छा इंसान बनने के लिए एक ह्यूमन होना चाहिए। Once you are a good human being, so humanity should be your religion, ठीक है। तो इंसान बनो, बाकी ईश्वर है, सब देखता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब हमें क्या करना है बेटा, अब हमें कुछ प्रैक्टिस करना है। देखो कैसे प्रैक्टिस करते हैं। जैसे मैंने कहा कि मुझे, मुझे पढ़ने दो, वैसे पढ़ने में मन कभी-कभी लगता है, तो आपने कहा मुझे पढ़ने दो, कैसे बोलेंगे भाई?
कैसे बोलेंगे भाई मुझे पढ़ने दो? तो सबसे पहले यहाँ पे लेट लगा दो। दो के लिए क्या लगाओगे? लेट। ये दो शब्द आया ना, इसके लिए लेट लगा दिया, लेट लगाया। अब हमें लगानी है ऑब्जेक्टिव फॉर्म। मुझे को क्या बोलते हैं? आई बोलते हैं, लेकिन आई तो सब्जेक्टिव फॉर्म है, तो आई का ऑब्जेक्टिव फॉर्म क्या आएगा? मी। तो लेट मी स्टडी। अब देखो बेटा, दो सब्जेक्ट होते हैं, एक होता है आपका रीड, एक होता है आपका स्टडी। तो रीड और स्टडी में क्या डिफरेंस है, कोई बताएगा मुझे? कोई बताएगा रीड और स्टडी में क्या डिफरेंस है? Anybody from you people can try. Read और स्टडी में क्या डिफरेंस है, बताओ बताओ। देखो मैं एक निवेदन करता हूं, आलसी मत करना बेटा। सात दिन है, सात दिन में पूरी English खत्म करूंगा, एक दिन में तीन टॉपिक पढ़ाऊंगा। इसलिए अगर सात दिन में कंप्लीट करना चाहते हो तो रोज आ जाना और अपने दोस्तों को भी लाना, ठीक है? दोस्तों को भी लाना, सबको लाना, अपने घरिवार, घर परिवार वालों को। आपकी दीदी होगी, आपकी आंटी होगी, हमारी बहुत सारी बहनें हैं ना, वो अपनी डिग्रियां करके घर बैठ जाती है, बोलती है कि यार पढ़ाई तो कर ली, अब क्या करें, घर वाले मना करके काम करने का बाहर, तो घर वर्क फ्रॉम होम कर सकते हैं। मैं सभी बहनों से, सभी माताओं बहनों से निवेदन करता हूँ कि आप अपने एजुकेशंस को ऐसे यूजलेस मत होने दो। आप ना घर बैठे एक लैपटॉप या फ़ोन से भी आप बहुत सारे बिजनेस, बहुत सारे वर्क कर सकते हैं। काम करने से आपका स्वाभिमान जिंदा रहता है, ठीक है। इसलिए किसी भी एजुकेटेड महिला को सिर्फ खाना नहीं बनाना चाहिए। Women are not born to only cook food, ठीक है। इसलिए उनको अपना स्वाभिमान जिंदा रखने के लिए वर्क फ्रॉम होम स्टार्ट कर देना चाहिए, अगर घर वाले बाहर नहीं जाने देते तो। सर कैसे करें? English सीख जाओ, मैं दिलवा दूंगा काम। अगर आपको English आती है तो Mass Study पर ही काम मिल जाएगा। हम ही आपको बोलेंगे पढ़ाओ भाई, मेरे पास पचास से ज़्यादा टीचर्स हैं, पढ़ाते हैं सब। बहुत सारे बच्चे हमारे पास English सीखने आए थे, आज वो पढ़ा रहे हैं। लेकिन घर नहीं बैठने का, खाली नहीं बैठने का, खाली दिमाग शैतान। English सीखो, फिर काम कैसे मिलेगा वो मैं बताऊंगा। चलिए, तो रीड एंड स्टडी में क्या डिफरेंस है? काफी बच्चों ने आंसर दिया है। सी गाइस, रीड का मतलब होता है कि किसी किताब को लाइन बाय लाइन पढ़ना, लाइन बाय लाइन पढ़ना। किसी किताब को, जैसे मैंने कहा कि मैं नॉवेल पढ़ रहा हूं, तो I am reading a novel, है ना। मैंने कहा कि मैं चौथा चैप्टर पढ़ रहा हूं, I am reading fourth chapter. कोई पाठ को पढ़ना मतलब वहां पर सिर्फ रीडिंग की बात हो रही है। और पढ़ाई का मतलब होता है कि आप किसी चीज को अंडरस्टैंड करते हैं, समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप मैथमेटिक्स की पढ़ाई कर रहे हैं तो आप क्या बोलोगे? I am studying mathematics, मैं मैथमेटिक्स की पढ़ाई कर रहा हूं। आपने कहा कि मैं साइंस की पढ़ाई कर रहा हूं, तो साइंस को आप लाइन बाय लाइन नहीं पढ़ रहे हो, आप साइंस की पढ़ाई कर रहे हो, तो यू आर स्टडिंग साइंस। तो स्टडी का मतलब होता है समझना और रीड का मतलब होता है केवल पढ़ना। समझ में आता है नहीं आता है बात की बात है, घासीराम ठहरे तो क्या समझ में आएगा, ठीक है।
कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सर आपकी बुक शॉप पर मिल जाएगी क्या? देखो मेरी बुक जो है ना, जो सनावद जहाँ मैं रहता हूँ और इंदौर, इसके आसपास शॉप पर अवेलेबल रहेगी। अगर आप सनावद के आसपास रहते हैं तो आप Mass Study के ऑफिस आ सकते हैं और यहाँ पर आपको बुक मिल जाएगी। आप कॉल कर लेना, हम आपको दे देंगे। लेकिन बुक अवेलेबल कब होगी? 22, मतलब कि 22 दिसंबर से, ठीक है। अभी हमारे पास ही स्टॉक नहीं भाई, खत्म ही हो रहा है। जो लाते हैं लोग पहले खड़े रहते हैं लाइन में, ले जाते हैं। इसलिए 22 तारीख को मैंने बहुत ज़्यादा ऑर्डर किया है, तो फिर आप यहाँ से भी ले जाए। बाकी अभी किसी शॉप पर बुक अवेलेबल नहीं है, ऑनलाइन बुक करोगे तो ऑनलाइन आ जाएगी, ठीक है। क्लियर है? मुझे पढ़ने दो, let me study, let me study. अगला सेंटेंस देखते हैं। मैंने कहा कि हमें, हमें सोने दो। कई बार हमें कोई सोने नहीं देता है, हमें सोने दो। कैसे बोलेंगे भाई हमें सोने दो? तो हम बोलेंगे let us, देखो लेट आने दो, अब हमें को बोलते हैं वी, तो वी कहां लिखा है? ये रहा। वी का उल्टा क्या होता है? अस, let us sleep. समझ में आ गया? कर लोगे ना? अरे कर लोगे ना भाई। तीन टॉपिक पढ़ा दिए आज, तीन टॉपिक। चलिए समराइज करते हैं, थोड़ी प्रैक्टिस करते हैं। मैंने कहा मुझे भागने दो तो let me run, मुझे नाचने दो let me dance, मुझे यार थोड़ा सा बात करने दो let me talk, मुझे अंग्रेजी सीखने दो let me learn English. जैसे अभी आप English सीख रहे होंगे तो आपके भाई बहन, आपके बच्चे, आपके दोस्त क्या बोल रहे हैं, चल यार घूम के आते हैं, बच्चा परेशान कर, मम्मा मोबाइल दो। आप क्या बोलोगे, बेटा let me learn English, ये मेरे लिए फ़ायदेमंद है, मैं English सीख जाऊंगी तो तुझे भी बोर्ड सिखा पाऊंगी और तुझे सिखा पाऊंगी तो तुझे होमवर्क करवा पाऊंगी। दोस्तों हमारे समाज में ना हमारे कई ऐसे दोस्त हैं जो अपने बच्चे का होमवर्क नहीं करवा पाते, अपने बच्चे का होमवर्क नहीं करवा पाते। पूछो क्यों? पता है क्यों होमवर्क नहीं करवा पाते? क्योंकि उनको English नहीं आती। हमारे you know गली में एक आंटी भाभी जो भी बोल सकते रहते थे, तो वो बोले कि भैया आ, मेरे बच्चे का कुछ होमवर्क है, आप करवा सकते हैं। मैंने कहा क्यों, आप भी तो एजुकेटेड हैं। हाँ बोले मैंने भी एमएससी करके रखा है। तो मैंने कहा फिर क्या दिक्कत है? बोले मुझे English नहीं आती। वो बच्चा थर्ड स्टैंडर्ड में है, एमएससी किया हुआ व्यक्ति थर्ड स्टैंडर्ड को नहीं समझा पा रहा है। उनको समझ तो है कि कैसे सॉल्व करना है, लेकिन भाषा समझ में नहीं आती। तो कई माताओं बहनों के साथ ये प्रॉब्लम है कि उन्होंने अपनी डिग्रीज तो कर ली है, लेकिन बड़ी इंसल्ट फील होती है जब उनको अपने बच्चों को होमवर्क नहीं करवा पाती है। तो भाई क्यों, तो कब तक डिपेंड रहोगे? English दिक्कत है ना, सीख जाओ। कैसे सीखे? ये सात दिन की क्लास अटेंड करो, या फिर आप वहां देखो पट्टी लिखी हुई ज्वाइन online classes, आप हमारा ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। सो शाम को सात से लेकर रात के ग्यारह बजे तक हमारी सारी बैचेस हैं, कोई सी भी एक बैच ज्वाइन कर लो और आपके हिसाब से हम आपको दे देंगे। दो प्रकार की बैचेस हमारे पास रहती है, बेसिक वाली एडवांस वाली। पहले शुरुआत करनी है तो बेसिक वाली ज्वाइन करो और फिर थोड़ा सा एडवांस में शिफ्ट हो जाओ। दो तीन महीने में किसी से होमवर्क करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आज की क्लास में हमने तीन टॉपिक पढ़े, तो समरी देखेंगे इन टुडेज क्लास।
तो हमने तीन टॉपिक पढ़े। आज हमने पहला टॉपिक कवर किया। जो लोग लेट आए एक बार रिपीट करके वीडियो देख लेना भैया, है ना, ये क्लास को रिपीट कर लेना, शुरू से देखना, अच्छे से नोट्स बनाना। इंपरेटिव सेंटेंस हमने पढ़ा दोस्तों। दूसरा टॉपिक हमने पढ़ा आज लेट्स का उपयोग, और तीसरा टॉपिक हमने पढ़ा आज लेट का उपयोग। होमवर्क के रूप में मैंने क्या दिया है, तो आज आपको एच डब्ल्यू बच्चों को मिलता है, अब आपको भी मिलेगा इसे। एच डब्ल्यू के रूप में मैंने आपको इंपरेटिव के, पहला होमवर्क क्या है, इंपरेटिव के 60 सेंटेंस मैंने आपको ट्रांसलेट करने को दिए। दूसरा आपको लेट के भी 50 सेंटेंस, लेट्स के 50 सेंटेंस आपको दिए। और तीसरा होमवर्क है 25 सेंटेंस, 25 सेंटेंस मैं आपको दे रहा हूं लेट के, तो लेट के 25 सेंटेंस आपको करना है। इतना सारा होमवर्क है, पर अपने आप को कमजोर मत समझना। अगर आपको ज़िंदगी में बेहतर बनना है, कम्युनिकेशन को इम्प्रूव करना है, English को सीखना है, तो आज ही सीख जाओ। आने वाले टाइम में खुद बहुत बिजी हो जाओगे और दोस्तों टाइम तो निकालना पड़ता है, इसलिए ये होमवर्क आपको करना है। अगर आप हमारे प्लेटफॉर्म पर नए हैं तो आप प्लीज़ हमें सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फॉलो करिए। ये हमारा मेन चैनल है जहां पर आप हमारी Live क्लास देख रहे हैं। कल 8 बजे आ जाना, वेट मत करवाना, है ना। और ग्रामर का चैनल है, अगर आपको ग्रामर पढ़नी है तो मास English ग्रामर पर आप सब्सक्राइब करें, जाए सर्च करें। मेरा पर्सनल यूट्यूब चैनल है जहां पर मैं अपने व्लॉग्स डालता हूं, कमलेश सर ऑफिशियल, और एक हमारा प्रैक्टिस क्लास है मास English होम। फेसबुक पर हमें फॉलो करें। हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि टेलीग्राम पर हम जैसे क्लास खत्म होगी ये सारे नोट्स मैंने जो आपको पढ़ाए हैं मैं टेलीग्राम पर जस्ट डाल दूंगा। टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करो, वहां पर सर्च करो Mass Study और ज्वाइन कर लो Mass Study को। ये हमारे इंस्टाग्राम प्लेटफॉर्म से आप हमें फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको सच में लगता है कि हाँ सर हमें, मैं बहुत सीरियस हूँ English के प्रति, मुझे English सीखना है, तो यूट्यूब के साथ साथ आप हमारी Live क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे कोर्स का नाम है बेस्ट Spoken English कोर्स। ये Mass Study App पर अवेलेबल है, है ना। ये छः महीने का कोर्स है और छः महीने में से दो महीने आपको Live क्लास मिलती है, यानी कि साठ दिन का कोर्स है पूरा। और इसमें बेसिक वाले बच्चे ही ज्वाइन करना जिनको शुरू से सीखना है। अगर आप में से कोई ऐसे लोग हों जो ऑलरेडी English को समझते हैं कि sir I know English, I have already taken some classes, I just only want to make practice, तो प्रैक्टिस करना हो तो आप हमारी expert advance English batch join कर सकते हैं। यहाँ पर हम तीन महीने में आपको एक्सपर्ट बनाएंगे विथ गारंटी। गारंटी मेरी है कि अगर आप तीन महीने टिक जाते हैं तो आप English टीचर बन के निकलते हैं, English आराम से सीख जाते हैं। तीन महीना क्लास होती है, रोज Live क्लास इसमें भी है, इसमें भी Live क्लास है, ठीक है। कोई वीडियोस नहीं देते हम आपको, पढ़ाते हैं रोज। अगर आप में से कोई ऐसे व्यक्ति हो जो अकेले पढ़ना चाहते हैं कि सर ना मैं।
मेरे पास टाइम नहीं है सर, मैं जॉब करती हूँ, जॉब करता हूँ, समय नहीं है, तो कुछ ऐसा टाइम दो कि मैं अपने हिसाब से टाइम लेना चाहती हूँ या चाहता हूँ। तो पर्सनल English ट्रेनर आप हायर कर सकते हैं, आपको टेंशन नहीं, Mass Study आपके द्वार पर आ जाएगा। आप सुबह शाम रात को, कि सर दो बजे रात को पढ़ना है, आपको दो बजे रात को ट्रेनर मिल जाएगा। तो आप पर्सनल English ट्रेनर जो है हायर कर सकते हैं Mass Study पर, और एक व्यक्ति को वन टू वन क्लास होगी, एक व्यक्ति को हम पूरे एक महीने पढ़ा सकते हैं। मेरी बुक ये रही, भारत की सबसे शानदार बुक। ये बुक फटाफट ऑर्डर कर दीजिए इस बुक को कोर्स को कंप्लीट करने के लिए। और ये छोटे बच्चों की बैच है, अ, अगर आपके यहाँ बच्चे छोटे हैं, English पढ़ना चाहते हैं, है ना, English नहीं आती है, English मीडियम स्कूल में जाते हैं लेकिन English नहीं आती है, तो टेंशन ना ले, हम आपको सिखा देंगे। किड्स बैच हमारी ज्वाइन करवा दीजिए, दो महीने का कोर्स होता है, दो महीने में आपका बच्चा बढ़िया हो जाएगा, टेंशन नहीं लेने का। प्राइम वोकैबुलरी बैच है और कुछ टेस्ट सीरीज Mass Study पर अवेलेबल है, ये ग्रामर कोर्स है। चलिए, तो मैं भी पिछले डेढ़ घंटे से खूब चिल्ला रहा हूँ। आपसे सिर्फ लास्ट में एक ही निवेदन है, एक लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब करके शेयर कर दीजिए। और मैं चाहता हूं कि दोस्तों देखो, English ना आपको आज की क्लास कैसे लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। आज डे वन कैसा लगा ज़रूर बताना, है ना। थोड़ा स्पीड से पढ़ाया उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, वैसे टीचर को माफ़ी तो नहीं मांगनी चाहिए, है ना, पर मैं स्पीड से इसलिए पढ़ाया बेटा क्योंकि सात दिन में मुझे कोर्स कंप्लीट करना है, है ना। तो सात दिन में कोर्स, क्योंकि एक जनवरी को नया कोर्स आ जाएगा पिचहत्तर दिन वाला, सेवेंटी फाइव हार्ड वाला। तो जिनको बहुत आराम से पढ़ना है, जीरो से पढ़ना है, तो सेवेंटी फाइव वाला कोर्स ज्वाइन करना मेरा, वो भी यूट्यूब पे फ्री रहेगा। पर ये सात दिन में थोड़ा सा साल का एंड है तो सोचा पूरा English का कंक्लूजन करवा दो। तो क्लास कैसे रही वो आप ज़रूर मुझे बताना और कंसिस्टेंसी मेंटेन करना। देखो, एक दिन पढ़ने से English नहीं आएगी, आपको रोज एक घंटा टाइम निकालना पड़ेगा। खुद के लिए टाइम निकालो, दुनिया के लिए टाइम है, लेकिन दुनिया साथ तभी देगी आपका जब आप कुछ लाइफ में बनोगे। इस दुनिया का दस्तूर है, अगर आप कुछ नहीं है ना तो लोग आपकी वैल्यू नहीं करते हैं, लोग आपकी इंसल्ट करते हैं, लोग आपका फायदा उठाते हैं, क्योंकि लोगों को लगता है कि अरे यार इसकी तो मजबूरी है। दोस्तों, हमारी मजबूरी तब तक रहती है जब तक हमें कुछ आता नहीं है। जब आप कुछ बन जाओगे ना तो फिर लोग आपकी मजबूरियों का फायदा नहीं उठाएंगे। तो हमें अपने आप को इतना बेहतर बनाना है, इतना परफेक्ट बनाना है कि कोई हमारी मजबूरियों का फायदा ना उठाए। उसके लिए सबसे पहला काम शुरुआत करनी है, एक संकल्प लो, एक प्रॉमिस करो मुझसे कि sir I promise you that I will improve my communication skills with you, with Mass Study. आज कमेंट में डाल के जाओ कि मैं प्रॉमिस करता हूं सर कि मैं अपने टाइम को वेस्ट नहीं करूंगा और मैं अगले सात दिन तक Mass Study से जुड़ूंगा और इस सेवन डेज बुक कोर्स में मैं पूरा एनरोल होऊंगा और मैं English को सीखूंगा। अगर आपने ये प्रॉमिस मुझसे कर दिया, अगर आपने English सीख ली, दोस्तों देखो आने वाला जो न्यू ईयर है ना, उसमें आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। आने वाला जो अप्रैल मई है जिसमें आप इंटरव्यूज दोगे, उसमें आपकी बेहतर जॉब रहेगी, आपका बिजनेस बेहतर चलेगा। चाहे आप बिजनेस करते हो, चाहे आप जॉब करते हो, दोनों में English बहुत ज़रूरी है। कई सारे स्कूल्स के डायरेक्टर्स मुझसे कनेक्टेड हैं, तो वो मुझे बोलते हैं अरे यार सर स्कूल तो खोल दी है, पैसा भी लगा दिया है, पर सर स्कूल के टीचर्स ना English में बात करते हैं, तो मैं डायरेक्टर हूँ लेकिन मेरे को शर्म आती है। क्यों? मैंने कहा क्यों आती भैया? बोले मुझे English नहीं आती है। मैंने कहा हाँ English सीखो। तो वो मुझे साल भर से मुझे बोल रहे हैं English सीखने के लिए। अब जाके उन्होंने English को सीखी। मतलब साल भर से बंदा बोल रहा है English सीखना है, पर टाइम नहीं है, टाइम नहीं है। जब आदमी की इंसल्ट हुई कि मीटिंग में उनसे कुछ बोलने को कहा गया और वो नहीं बोल पाए, then he realise कि अरे यार सर English सीखना पड़ेगा। स्कूल के डायरेक्टर्स, बड़े-बड़े बिजनेस जो संभालते वो भी English सीख रहे हैं। हमारे पास पर्सनल क्लासेस ले रहे हैं, सौ से ज़्यादा बैचेस हैं हमारे पास Mass Study के पास, सौ से ज़्यादा। फेंक नहीं रहा हूँ, है रियल में कभी आ जाना। तो क्या है दोस्तों कि लोगों की डिमांड बढ़ी है, लोगों को पता चल गया है कि English सीखना पड़ेगी, इसलिए आप भी मत वेट करो, सात दिन तक कंसिस्टेंसी बनाओ, उसके बाद जो कोर्स ज्वाइन करना हो कर लेना, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको मुझसे काउंसलिंग चाहिए, आप कल कॉल करना नंबर पर कि भाई मुझे कोर्स ज्वाइन करना है, सर से बात करवा दो, तो मेरे जो असिस्टेंट हैं वो मुझसे बात करवा देंगे। लेकिन मैं चाहता हूं कि आप अपनी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लें, आप जिम्मेदारी के साथ काम करें, अपनी लाइफ को थोड़ा सीरियसली लें, क्योंकि समय इतना नहीं बचा है आपके पास, आपको बहुत आगे जाना है दोस्त। अ-, अपार संभावनाएं, असीमित संभावनाएं। मैं एक गांव का बच्चा हिंदी मीडियम से पढ़ा, आज तीस लाख से ज़्यादा लोगों को English पढ़ा रहा हूँ। लाखों लोग, दो लाख से ऊपर मेरी ऑनलाइन क्लासेस में बच्चे पढ़ते हैं, हजारों लोगों ने हमारी बुक से पढ़ाई कर ली है। तो ये कैसे पॉसिबल हो पाया? It is only because of English guys, and if it is only because of English then you can also do. अगर मैं कर सकता हूं तो आप मुझसे बेहतर बन सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसलिए रिक्वेस्ट है कि प्लीज कल टाइम पर आना और बुक जरूर ले लेना। मैं फिर निवेदन कर रहा हूं कि बुक आज ऑर्डर कर दोगे तो जल्दी आ जाएगी, मान लो कल ऑर्डर करोगे, परसों करोगे तो लेट हो जाएगी, कोर्स खत्म हो जाएगा। अब भी फटाफट ऑर्डर कर दोगे तो क्या होगा, ये जो बुक है ये तीन सौ बीस रुपए की है, ये बुक ऑर्डर कर दो, है ना। और ये, ये चार सौ रुपये इस पे एमआरपी डला हुआ है, पर मैं अभी डिस्काउंट में दे रहा हूँ। मैंने कहा मुझे नहीं कमाना है, ये बुक जो है बच्चों को पहुंचा देते हैं, वो पढ़ेंगे, उनके काम में आएगी, अपने भाई बहनों के, उनके भाई बहनों के भी काम में आएगी। तो ये बुक जो है आप ले लीजिए। तो आप आज बुक करेंगे तो दो तीन दिन में आपके घर आ जाएगी फटाफट। तो आपका जो कोर्स रहेगा ना कल परसों वाला, तो वो आप उसको कंटिन्यू कर लोगे। ठीक है, चलिए thank you so much, आपने इतना समय दिया। आप प्लीज कमेंट में ये लिख के जरूर जाना, अभी चैट में नहीं बेटा, चैट में नहीं, कमेंट में। जब कमेंट बॉक्स खुलेगा ना पंद्रह मिनट बाद, तो उसमें आप जरूर लिखना कि आपको क्लास कैसे लगी। मैं पिछले डेढ़ घंटे से लगातार बोल रहा हूँ, आपको कैसा लगा एक्सपीरियंस? पहली क्लास थी आपकी, पहली बार आए, कैसा लगा? कुछ बच्चे बोलते हैं सर आपसे पढ़ना हमेशा एक्साइटेड रहता है, मजा, मज़ा आता है। भाई मैं बोलता हूँ मुझे भी मज़ा आता है, मेरा गला दुखता है लेकिन मैं डेढ़ घंटे लगातार बोलता हूँ। तो प्लीज़ जो है आप टेंशन ना लो, है ना। आप रोज़ आओ क्लास में, कंसिस्टेंसी मेंटेन करो और एंजॉय करो क्लास को। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आपको लगातार पढ़ना है। और एक और चीज़, होमवर्क करना। आज एक कॉपी लेना, जो लोग लेट जुड़े हैं ना शुरू से देखना है इस क्लास को, क्लास खत्म हो जाए तो शुरू से देखना और एक एक चीज़ को प्रॉपर स्टडी करना। क्या करना? प्रॉपर स्टडी करना एक एक चीज़ को कि भाई शुरुआत कैसे, जैसे मैंने स्टार्टिंग में कुछ टिप्स बताई थी कि हमें हमारी बॉडी लैंग्वेज पर काम करना है, हमें हमें हमारी you know language sentences पर काम करना है। English is not all about कि सिर्फ हम बोल रहे हैं, हमारी बॉडी लैंग्वेज नहीं होगी, हमारा आई कॉन्टैक्ट प्रॉपरली नहीं होगा, हमारे बोलने के तरीके अच्छे नहीं होंगे तो गड़बड़ हो जाते। इसलिए मैं चाहता हूँ कि सब पर काम करना है। You have to become perfect, mister perfectionist बनना है, है ना। तो परफेक्ट कब बनोगे? जब आप सारी चीज़ों पर प्रॉपरली ध्यान दोगे। चलिए, बातें तो बहुत सारी है, लेकिन आप सभी लोगों के सहयोग से आज का हमारा पहला दिन बहुत सफल रहा और हमसे लगभग पंद्रह हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े आज की क्लास में लाइव में, इसलिए thank you so much. एक बार फिर चेक कर लो, आपने लाइक कर दिया है, एक बार चेक करो, लाइक कर दिया है, सब्सक्राइब कर दिया है, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो। क्लास खत्म होते ही पाँच मिनट के अंदर टेलीग्राम पर आज के नोट्स मैं डाल रहा हूँ, फ्री है, टेलीग्राम से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाओ, Mass Study को सब्सक्राइब कर लो और वहां से नोट्स मिल जाएंगे। Mass Study App download कर लो, हमारी ऐप के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और चैट में भी दे रखा है। तो Mass Study app play store पर मिल जाएगा, डाउनलोड कर लो और वहां से भी नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, thank you so much, please take care. अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें, अच्छी बातें करें, हेल्दी फूड खाएं, अपने टाइम को बर्बाद ना करें, अच्छे दोस्त बनाएं, अच्छे वीडियो चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बुरों को हटा दे, फालतू रील्स ना देखें और अपनी लाइफ में एक एम बना के, एक ड्रीम बना के आगे बढ़े। देखना आप भी एक दिन बहुत बड़े इंसान बनोगे और अपनी लाइफ में बहुत एंजॉय करोगे और आपकी फैमिली को और इस देश को आप पर गर्व होगा। जय हिंद, टेक केयर।